कि लास्ट वीडियो में हमने क्लास सेवंथ के सभी चैप्रस को कम्प्रीट कर लिया था अब हम क्लास एट के चैप्रस को स्टार्ट करेंगे तो ये चैप्र नंबर 17 होगा क्योंकि इससे पहले मादिमिक शिक्षा बोर की किताब में जोगरफी के चैप्र और सिविक्स के का भारत चैप्टर 17 कि पूशन नंबर वन औरंग जेव की म्रत्यों कब हुई औरंग जेव की म्रत्यों कब हुई थी इसक्राइट अंसर है औरंग जेव की म्रत्यों 1707 इस्वी में हुई थी नेक्स्ट कुश्चन औरंग जेव कौन कौन से धर्म से नफ्रत करता था औरंग मुगलों के पतन का प्रमुक कारण क्या माना जाता है इसका राइट अंसर है जो मेन कारण था वो था मराठों की सक्ति का उद्भव तो मुगलों के पतन का मुगलों के कारण था मराठों की सक्ति का उद्भव इसके अलावा मुगलों के पतन के जो सामन्ने कारण थे वो थे औरंग जेव की धार्मिक नीटी, औरंग जेव के बाद की कमजोर मुगल शाशकों का होना और मुगलों द्वारा इस्थापत्य पर बहुत अधिक खर्च करना और लास्टर एहमद्शा अब्दाली और नादिर पंजाब में किसके नेत्रत्व में सिख्खों ने स्वयम को स्वतंत्र घोसित किया था जाइट अंसर बंदा बहादूर मुगलों के मयूर सिंखासन को किस नाम से जाना जाता है इसका सही आंसर है तक्ते ताउत के नाम से तो मयूर सिंखासन को तक्ते ताउत के नाम से भी जाना जाता है नादिर शाह 1749 इसवी में तक्ते ताउत को लूट कर इरान ले गया था उस समय भारत में मुगल शाशक कौन था इसका सही आंजर है कि जब नादिर शाह 1749 में मयूर सिंगाशन को लूट कर इरान ले गया था तो उस समय मुगल बादशा मोहमद शारंगीला शाशक थे नेक्स्ट कुच्चैन एहमद्चा अबदाली ने भारत पर कितने बार आकर्मट किया था जिसमने पानीपत का जो टीषरा यूद्ध है 1791 में लड़ा गया था मराटों के गुरत वो सबसे जादा पेमस यूद्ध है नेक्स्ट कुचैन मुगलकाल में कौन सी यूरोपिय जातियां भारत आई थी तो क्रम से इनका आंसर है पुर्तगाली जो 1498 में अंग्रेज 1600 में फ्रांसिसी 1664 में आये थे और अंत में डच आये थे लेकिन डचों को अंग्रेजों ने परास्त किया था 1769 में वेदरा के युद में तो आपसे य जा सकता है कि जो वेदरा का युद्व था वो किस-किस के बीच में लड़ा गया था वो डचों और अंग्रेजों की बीच में 1769 में लड़ा गया था तो मुगलकाल में कौन सी यूरोपिय जातियां आई थी पहले पूर्तगाल आये थे फिर अंग्रेज फिर प्रांसिसी औ प्रमुक कारण तो मराठों की सकती के उद्वब को माना जाता है और मुगलों के पतन का अंतिम कारण इस इंडिया कंपनी का राजने तेक हस्तशेव था आपको तो यह पता होगा कि जब इस इंडिया कंपनी भारत आई थी तो उसका उद्देश्य था वो केवन व्यापार करना था लेकिन धीरे धीरे इस इंडिया कंपनी ने भारत के जो न भारत में सामाजिक और राजनेतिक द्रस्टी से हस्तिश्यप करना प्रारम कर दिया था और वह है उसने अपना पूरा अपनी पूरी सत्ता जो है वह भारत पर प्रारम कर दी थी तो ये मुगलों के पतन का जो अंतिम कारण था नेक्स्ट कुश्यन पर चलते हैं मराठा सामराज्य की स्थापना महरास्ट्र में किसने की थी महरास्ट्र में मराठा सामराज्य की स्थापना किसने की थी तो मराठा सामराज्य की स्थापना की थी सिवाजी ने नेक्स्ट कुश्यन मराठा सामराज्य में चत्रपती के स्थान पर कौन सक्तिशाली हुए माराठा सामराच्य में चत्रपती के स्थान पर कौन सक्तिशाली हुए इसका राइट आंसर है पेश्वा सक्तिशाली हुए माराठा सामराच्य में चत्रपती के स्थान पर पेश्वा सक्तिशाली हुए नेक्स्ट कुश्यन पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ अब ये आंसर तो इस कुश्चन का आंसर तो आपको रठ ही गया होगा क्योंकि हर वीडियो में ये कुश्चन जो है वो आया ही है इसका राइट आंसर है ये है युद 1761 में एहमद साअब दाली और मराठों के बीच में लड़ा गया था जिसमें मराठे पराजित हुए थे और लगभग 30,000 से जादा मराठे जो थे हो इसमें मारे भी गए थे अंग्रेजों ने मराठा के साथ कितनी बार युद किया था अंग्रेजों ने मराठा के साथ कितनी बार युद किया था तो इसका राइट आंसर है अंग्रेजों ने मराठों के साथ तीन बार युद किया था एक तो 1782 में युद किया था जिसे सालावाई की संधी भी कहा जाता है दूसरा अठारा सो तीन में अंग्रेज, मराठा, युद्ध जिसे दुत्तिय अंग्रेज, मराठा, युद्ध कहते हैं तीसरा अठारा सो सत्तरा में जिसे त्रत्तिय अंग्रेज, मराठा, युद्ध कहा जाता है तो अंग्रेजों ने मराठों के साथ युद्ध ती सích retard prends था जातों की शक्ती का विकास किसके नितरत्व में हुआ तो राइड आंसर है जातों की शक्ति का विकास जो है वो भरत्पुर के महाराज सूरज मल के नित्रतों में हुआ था नेक्स्ट पर चलते हैं भरत्पुर को अपनी राजदानी किसने बनाया था तो भरत्पुर को अपनी राजदानी महाराजर सुरज मन्ने ही बनाया था नेक्स्ट वेशंन भरतपूर के कि शाशक yang ngay अंग्रेजों के विरुद्ध मराठा यस्वंत्रा आपू कुजा की थी तो इसक कर आइट ढश लेंग दितर हैं रंजीत्स सिंह रंजीत ने अंग्रेजों के विरुद्ध जाकर मराठा यस्वंत्रा आपू कर कि साइधा की थी क्योंकि अंग्रेजों ने यह राजबूतों से यसंदी घड़ ली थी कि वो किसी भी मराठा की है नहीं करेंगे लेकिन रंजी सिंग भरतपूर के शाशक थे उन्होंने अंग्रेजों के विलोद जाकर मराठा शाशक यस्वंद रहूल करकी है थी नेक्स्ट कि मुगलों के मनसबदार निजाम चिन के लिन खाने दक्षन के छे मुगल सूबों को मिला कर किस राज्य का निर्मान किया इसकराईट अंसर है निजाम चिन के लिन खाने दक्षन के छे मुगल सूबों को मिला कर जिस राज्य का निर्मान किया वो राज्य था कि मराठों ने निजाम चिन किलिन खांग को किसी युद्व में पराजտत किया था। स्कVES्का रएट अंसर है है और खेद के युद्व में किस में पराजित किया था कि युद्व में लेक्स्ट कुष्ण है और तरहससा के कि स्थाफना किस ने की अवद की स्थावना किसने की इसका सही आंसर है शहादत खाने जो 1772 में की थी आवधराजी की स्थावनासा घwirतने कि थी नेक्स्ट स्टापन से वंगाल राज़्य की स्थापना किसने की अ ऑल चीरा है पंगाल राज़्य की स्थापना मूर्षिद खुली खाने खीथि यह जो टीन कुश्चन है जिसमें है एद्रवाद की स्थाफना चिन किलिन खाने की थी, अवदराजी की स्थाफना सहादत खाने की थी और बंगार राजी की स्थाफना मुर्षिट्पुली खाने की थी यह Qशन आप से एक्जाम में पूछा जा सकता है इसका आंसर आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये कुश्यन जो है वो बहुत बहुत जादा इंपोर्टेंट है एक प्लासी का युद्ध कब हुआ किस-किस के बीच में हुआ और एक बकसर का युद्ध कब हुआ और किस-किस के बीच में हुआ ये कुश्यन्स लो आप से एक्जाम में पूछ ले जाते हैं नेक्स्ट कुश्यन स्वरी आंसर है इसका कि प्लासी का युद्ध जो है वो 1757 इसली में अंग्रेज सेनापती रॉबर्ट क्लाइफ और सिराजित दौला के बीच हुआ था इस युद्ध के बाद ही पंगाल पर अंग्रेजी सामराज्य जो है वो स्थाफित हो गया था और धीरे धीरे जो अंग्रेज थे उन्होंने बंगाल मदरास मैसूर कलकत्ता और इसके बाद पूरे भारत पर अपना कपजा कर लिया था नेक्स्ट कुश्यन बक्सर का युद्ध कब वा किसके बीच हुआ था प्लासी के युद्ध के बाद अंग्रेजों ने अपना अस्तित्व यहाँ पर जमा लिया था तो जो सेकेंड युद्ध होता है वो बक्सर का युद्ध होता है और यह किसके बीच में हुआ था बक्सर कायुत 1764 इस्वी में अंग्रेज और मीर काशिम के बीच हुआ था वाडियार बंसके राजाओं का राज्य कौन सा था? स्कराइट अंसर है मैसूर मैसूर जो था वो वाडियार बंसके राजाओं का राज्य था अठावी सदी के मद्यकाल में इसके सैनापती ने मैसूर पर अधिकार कर लिया था हैदर अली किसका सैनापती था? स्कराइट अंसर है हैदर अली वाडियार बंसके राजाओं का सैनापती था पर इसी ने 18 सताफदीके मत्यकाल में मैसूर पर अधिकार कर लिया था और हैदर अली के पुत्र का नाम टिकू सुल्तान था this question yeah मैचुर पर अंग्रेजोंने कितनी बार युद्ध किएule अंग्रेजोंने कितनी बार युद्ध किय omdat it अंग्रेज्थोंने मराथा के साथ जो युद्ध है वो तीन बार चिया था saptera sado 1883 और 1817 इसी प्रकार अंग्रेजों ने मैसूर पर जो आक्रमन था जो युद्ध था वो चार बार किया था कितने बार किया था चार बार 1767, 1780, 1790 और 1799 रिपीट कर देते हैं कि मैसूर पर अंग्रेजों ने जार बार युद्ध किया था 1767, 1780, 1790 और 1799 और जो अंतिम युद्ध था 1799 का इसे श्रीव रंग पट्नम का युद्ध भी कहा जाता है नेक्स्ट कुश्चन अंग्रेजों को चंदन वा इलाइची का निर्याद टिपो सुल्तान ने कब रोका था इसका राइट अंसर है 1785 इसली में अंग्रेजों को चंदन और इलाइची का निर्याद जो है वो टिपो सुल्तान ने रोक दिया था और वहां के स्थानिय व्यपारियों को भी निर्याद करने से मना कर दिया था जो मैसूर था वो मालावार तट पर होने वाला व्यपार का पूर्ण यंत्रण रखता था जिससे अंग्रेज जो थे तीपो सुल्तान के इस काम से भड़क गए थे जब उन्होंने इलाइची और चंदन के निर्याद पर रोक लगा दी थी वैसे जो टीपो सुल्तान था उ जो मैसूर के साथ अंग्रेजों की जो जंग थी उन्टिम जंग थी और मैसूर के साथ अंग्रेजों के चार बार युद खिये थे 1764 1780 1790 और जन्टिम युद जो था वो स्री रंघम्राटनम का युद था नेच्च टुश्च्छ राजपूत राचाओं का होड़ा नामक स्थान पर सम्मेलन किसने बुलाया था? स्कराइट आंसर है सवाई जैसिंग और अन्यशाशगों ने मिलकर होड़ा सम्मेलन बुलाया था नेक्स्ट वुश्यन और ये जो सम्मेलन था वो सत्रसर चौतिस इसवी में भीलवाड़ा में बुलाया था जैपूर के महराज कौन थे? जैपूर के महराज कौन थे? तो जैपूर के महराज थे सवाई जैसिंग नेक्स्ट वुश्यन भारत में पांच स्थानों पर बैद शाला और जैसिंग ने बनवाया था नेक्स्ट वुश्यन मालवा की सुब्यदारी किसने प्राप्ट की ती? इसका सही जवाब है सवाई जैसिंग ने मालवा की जुवेदारी प्राप्ट की थी नेक्स्ट कुश्चिन हुरडा सम्मेलन बुलाने का क्या कारण था? हुरडा सम्मेलन जो 1734 इस्वी में राजबूत राचाओं जिसमें सवाई जैसिंग प्रमुक थे उनके द्वारा बुलाया गया था तो इस सम्मेलन को बुलाने का क्या कारण था? स्कराइट अंसर है उस समय मराठों के बड़ते प्रवाव को रोपने के लिए मराठों के जो बड़ते प्रयास दे उनको रोपने के लिए सवाई जैसिंग और अन्डशाष्ट को ने भील बाड़ा में रोडा सम्मेलन बुलाया था इसके अलावा राजबूतों की एकता का प्रयास करने के लिए भी थोड़ा सम्मेलन को बुलाया था और में कारण जो था वो मराठों का बड़ता प्रयास को रोपना था नेक्स्ट वोश्चन जोदपूर के महराजा अजीज सींग ने किस मुगल सम्मराठ को गद्दी से हटाने में महत्पून योगदान दिया था कि इसकराइब अंचार है मुगल्सम्राठ पर्ooakshira नोगोड़े के जो महराज अजीश के उन्होंने उगल्सम्राठ पर्ooक शियर को गट्री सीहहटाने में महैठमून योगतान दिया था जैपूर की अंतिम सफलता के रूप में सवाई प्रताप सीग ने मराथों को किस युद में हराया था तो सवाई प्रताप सीग ने मराथों को तुंगा के युद में हराया था आंसर इसका तुंगा का युद हवा महल का निर्मान किसने करवाया था सवाई प्रताप सिंग ने हवा महल का निर्मान करवाया था और सवाई जैसिंग ने पाँच स्थानों पर वैद जाला और जंतरमंतर बनवाया था डीं के महलों का निर्मान किसने करवाया था स्कराइट आंसर है जाट सासकों द्वारा डीं के महलों का निर्मान करवाया गया था जाट सासकों द्वारा डीन के महलों का निर्मान करवाया गया था नेक्स्ट पर चलेंगे गंधर्व बाईसी जैसे विद्वान किस शाशक के तरवार में रहते थे और ये कुशन जो है आने वाली जो भी एक्जाम होगा उसमें आपको 100% तेकने को मिलेगा कि गंधर्व आपने इन चैप्टर मैंसे इन कोशन्स को नहीं किया है तो आप सोचते रह जाएंगे कि ये कुशन जो है वो कहां से पूछा गया था तो प्लीज आप ध्यान से इन वीडियो को देखिए क्योंकि ये वीडियो जो है वाप चैप्टर डिटेल में कम्प्लीट कर देते हैं सकराइट अंसर है सवाई प्रताफ सीन के दरवार में कंदर 22 जैसे विद्वान रहते थे नेक्स्ट वुश्चन दस्तक का क्या अर्थ है तो दस्तक का अर्थ होता है आज्या पत्र नेक्स्ट वुश्चन चौथ वा सर्देश मुखी क्या है चौथ वा सर्देश मुखी क्या है सकराइट अंसर है चौथ जो है वो मराठों से लिया जाने वाला एक बट चार सुरक्षा कर था और सर्देश मुखी मराठा शेत्र के शास्कों से लिया जाने वाला भूराजस्वगा एक बट दस्वभाग करके रूब में था क्लास एडिक का चैप्टर नुमबर 18 1850 का स divers संग्राम कुष्य नुमबर बन है देज का प्रथम स 탂ंग्राम कब हुआ कब हुआ उग्रीजों ने बंगाल में सामराजी की निफ कब डाली अंग्रीजों ने बंगाल में अपने सामराजी की निफ कब डाली तो सत्तावनी स्वी का जो प्लासी का यूद हुआ था उसमें विजय प्राप्त करके अपने सामराजी की निफ डाली थी ठीक है तो अंग्रेजों ने बंगाल में अपने सामराजी की निफ डाली थी 1775 नेक्ट डिसन पर चलेंगे कुश्य नम ठर्ण है कि कौन सिधी ती जिसमें क्या किया गया था कि यहां राज़ा के कोई संतान नहों तो वह से अग्रेजी सामराजी में मिला लिया जाएगा वह राज्य जो है वह किसी भी आ पालक को गोद नहीं लेपाएगा ठीक है तो घ़न बोद निशेदनीती का प्रभाव सर्व प्रथम किन राज्यों पर पड़ा तो इसका राइट आंसर होगा जैतपुर सतारा नागपुर बिठुर और जहासी पर ठीक है नेक्स्ट पर चलींगे लाड वैलेजली ने सहायक संदी कब चलाई थी लाड वैलेजली ने सहायक संदी कब चलाई थी इसका राइट आंसर होगा 1798 इसवे में लाड वैलेजली ने सहायक संदी चलाई थी नेक्स पर चलेंगे 1856 में सर प्रतम अंग्रेजों ने किसी अपने नियंत्रण में लिया था यानि कि 1857 की जो ग्रांती हुई थी उससे पहले अंग्रेजों ने ऐसे काम किये थी जिसकी वज़े से जो 1857 का शुतुंतरता संग्राम हुआ था तो यह जो आग है वो थीरे-धीरे ही बढ़ती थी ऐसे नहीं हुआ था कि 1858 की जो ग्रांती है वो अचाना से पैता हो गई थी नहीं उससे पहले ही अंग्रेजों ने ऐसे खाम किये थे जिससे की धीरे-धीरे वो ग्रांती जो है वो भड़त रही थी तो 1856 में इस वी में सर में लिया था जिसके एंसर है अवच को जिसे अव रहत अच्छे से उसे अपने लिंदरण में लिन है यह और वाथ जो है उनका बहुत सलाहकार भी माना जाता था लेकिन फिर भी उन्होंने अवच को भी नहीं चोड़ा था नेक्स पर चलेंगे कहां के दीवान ने अंग्रेजी समरतन के बल पर जागीरदारों को उनके पैतरिक अधिकारों से वंचित कर देने पर वाद दे किया था तो इसका राइट आंसर होगा राजिस्थान में जैपूर में दीवान सुल्था राम जो थे उन्हों ने अंग्रेजी समवर्थन के बन पर अचागीदारों को उनके पैत्रिक एदिकारों से बंचित कर गेने पर वात्या किया था नेक्स पर चलेंगे धार्मिक शेत्र में सरकार ने किस धर्म के प्रचार की छूट दी जिसमें समाज के कमजोर वर्गों को धर्म परिवर्तन के लिए वात्या किया गया था तो हो था इसाई धर्म अंग्रेजी सरकार चाती थी कि जो भी कमजोर वर्गों के लोग हैं वो इसाई धर्म को अपना ले इसके लिए उन्होंने बहुत सारे जबर्दस्तिकारे किये थे नेक्स पर चलेंगे अंग्रेजों ने किस व्यापार पर अधिकार जमाया अंग्रेजों ने किस व्यापार पर अधिकार जमाया था इसका राइट अंसर है अंग्रेजों ने नमक वा अफिम के व्यापार पर अपना अधिकार जमाया था किस पर जमाया था नमक वा अफिम पर नेक्स विशन करे कि कि इंगलेंड में बने माल को भारत में खपाने के लिए भारती बस्तरों पर अधिक कर लगए थिसका डाइन अंसर और और उस पर इतना अधिक टेक्स लगाते थे कि वह नहीं विकपाता था याजिए दोनों तरफ से भार्तिय लोग थे वो परिशान हो रहे थे इंग्स्ट क्यूश्य Państwo पर चलेंगे एंग्रीजों ने पगया ख राज मतलब पनादन के सुरूत रच्छाने में किस रूत से अंग्रेचों ने भारी मुनाफ़ा कमाया तो आपको इस पहां से आप तो पता चली गया होगा कि नमक से अंग्रेचों ने बहुत ज्यादा मुनाफ़ा कमाया था कि एक स्टावन में हसन्तोस का सबसे कारण बहुत साले कारण के लिए थे लिए नहीं हम से काली कारण पूछा गया है कि लिती हैं हो इस उत्यों में पंद़ा जूने उपने सबसे चहिलना होता था तो हिं दोर के लिए जो थिब बहुत है जो एफ वो मुसल्मानों के लिए तो दोनों धर्मों में आपस में जगडा होने की बज़े और अंग्रेजों ने यहां पर भी अपना असर दिखाया जिसे की दोनों धर्म के लोगों में असर तो स्पैल गया ठीक है जिसे की 1857 की ग्रांती हुई थी नेक्स पर चलेंगे सुरे मल मिश्रण ने कहां कि ठाकुर को विक्रम संबत 1914 में पत्र लिखकर राजाओं को लताड़ा था तो उसका राइट आंसर है पीपल्या के ठाकुर फूल सीम को पत्र लिखा था सुरे मल मिश्रण ने और उनको लताड़ा था ठीक है नेक्स पर चलेंगे कि यह जो नाम है 1857 की क्रांती में राजिस्तर में पेमस नाम है तो उनके लिए लोग गीत क्यों रचे गए इसका आंसर पताने के पोशिश करेंगे आप आपने इनके आंसर जो है वो कमेंट्स वोक्स में लिखा करिए और राइन को देखती हूं और इसे आपको पता भी ल अडार मेंट्स विखा टालेंगे तो ऑफिट आके सेयनापति थे हुल हो चौळं को चेंट्र में यह तो य्यों जिक्छ्ट शेत्र में आता है अक्न की का चौन जीकौन पनेंट्स पोक्रोच मेंकन चींवा था ऊच्ट करता है जात्यांपिए जोद के स्लीच के जोत्पुर के शाचन ने बुरुजी को पकड़वाया था और अंग्रेजों को सौट था देखिए किसी भी क्रांती जो है उसका होने का जो में कारण जो था वो उस राज्ये के या उस देश के जो गत्तार हैं वो प्रमुख्णमे का निवात हैं कोई भी क्रांती आप देख लेंगे तो वहां पर जो गत्तार हैं उन्हों ने इतना ज्यादा सर्यों किया था अंग्रेजों का इन जिसकी वज़े से प्रांती खुल थी नेक्स्ट कुशन पर चलेंगे कि राजपुताने के किसके सहेतिकारों ने 1857 में अंग्रेजों की संधियों की घुवर निल्दा की थी तो वो कौन-कौन थे तो इसका राइट आंचर होगा जोद्पुर के बांती रा तास बुंदी के सुरेमल मिस्टर वराहर तुर्गादत आडा जादूराम आशिया इसको रिपीट कर देते हैं कि जोद्पुर के बांदी दास बुंदी के सुरेमल मिस्टर वराहरट के तुर्गादत आडा जादूराम आशिया भुद्जीवक वोकाल दान इन शाहित्यकारों ने अंग्रेजों की घुर निंदा की थी 1857 के समय नेक्स्ट कुश्यन पर चले और जिसका आंसर होगा क्योंकि बीकानेयर के साशकोंने जवाहर जी को समदे से मना कर दिया ता इसलिए कवयों देखार इंद बीकानेयर के साशकोंगर साहित्यके पर चलेंगे नेक्स्ट कुश्चन है, कुश्चन नम्बर 20 1857 की ग्रांती की योजना में नाना साहब के साथ कौन-कौन शामिल थे? तो उनके नाम बताइए, जिसका राइट आंसर होगा नाना साहब के साथ थे अजी मुल्ला तथा रंगोजी बागो नेक्स्ट कुश्चन पर चलिएंगे, कुश्चन नम्बर 21 है, कि किस मुगल बाद्शा के नित्रत्व में 31 मही 1857 को भारत में ग्रांती शुरू करने थी? यानि कि भारत में जो क्रांती थी उसकी जो टेट रखी गई कि वो थी 31 मही 1857 थी आपका एक कुश्चन हो गया? ठीक है? तो किस मुगल बाद्शा के नित्रत्व में 31 मही 1857 इस वी भारत में ग्रांती शुरू करने थी? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट 1857 की क्रांती के मुगल बाद्शा बहादुर्शा सेकेंड ठीक है? नेक्स पर चलेंगे 1857 की क्रांती के लिए बहादुर्शा जफर ने गुप्त बैठक कहां मुलाई थी? तो इसका राइट आंसर होगा लाल के लिए में बहादुर्शा ने गुप्त बैठक कहां मुलाई लाल के गवें। घंस्ट कुशेंच पर चलेंगे। मोशनमी करांथी के संदेश वहाग को उने करांथी के प्रतिक चिन किसे बनाया। तो इसका राइट आंस्र होगा कमल के पूल उताग़ टि सुराप नियुक जो कमल के पूल उताग़ा। बैरकपुर की छावनी में सैनिकों को चर्भी चड़ेकार्थूस कब वित्रित किये गए थे इसका राइट अंसर होगा 29 मार्च 1857 को ठीक है तो चलते हैं next मंगल पांडे को फांसी कब दी गई तो यह डेट आपको याद रखनी है कि मंगल पांडे को फांसी जो है वो आठ अपरेल 1857 को दी गई थी आठ अपरेल 1857 को 29 मार्च 1857 को जब शैनिकों को अंग्री जोने चर्भी चड़ेकार्थूस दिये थे तो शैनिक जो भड़क गए मंगल पांडे ने रिक जो अंग्री अफसर था तो उसकी हत्या कर दी थी मंगल पांडे मेरट से बैरेकपुर जाबनी से थे तो अंग्री जोने उन्हें फांसी आठ अपरेल 1857 को दी थी नेक्स्ट कुश्यन करेंगे भारत में 1857 की क्रांती कब कहां शुरू हुई थी इसका राइट अंसर होगा मेरट में 10 मई 1857 को वो भी बैरेकपुर जाबनी से नेक्स्ट कुश्यन करेंगे दिल्ली पर अधिकार जमाकर सैनिको ने बहादूर शाह को समराट कब घोसित किया था इसका राइट अंसर होगा 11 मई 1857 को नेक्स्ट कुश्यन अवद की जंता ने किसके नेत्रत्व में संगर्श किया था तो अवद की जंता ने बेगम हजरत महल के नेत्रत्व में संगर्श किया था नेक्स्ट कुश्यन कानपूर में क्रांती का नेत्रत्व किस ने किया कानपूर में क्रांती का नेत्रत्व किस ने किया था तो नाना साहब वर तांत्या टोपे इन दौनों ने कानपूर में क्रांती का नेत्रत्व किया था वस्तम में जो तांत्या टोपे थे वह 1857 की क्रांती के ही-डो कहें जाते हैं 6 2 the heartmate कने तो किसन 혼자--" हब what संधाय इसका नinhल्ट होगा बाबू कोर सिन जंस sister जासी में कने तरू कि ने किया था जहासी में कर आन्ती का नित्रतु किसने किया था इसका राइट अंसर होगा रानी लक्ष्मिवाई जो आपको याद ही होगा नेक्ट कुश्यन अवद में असम में क्रांती का नित्रत्व किस ने किया था इसका सही अंसर होगा तीवान मडी राम ने असम में क्रांती का नित्रत्व किया था कुश्यन Number 10 फैजाबाद में करांती का नेतरत्व किस ने किया था तो इसके राइट आंसर होगा मौलवी अहम दुल्ला मौलवी अहम दुल्ला ने फैजाबाद में करांती का नेतरत्व किया था मांडला जो यूप में बढ़ता है क्रांथी का नेतरत्व किस ने किया था अठ्वान चुर्ण जौ है वह अकॉछा जा सकता है क्योंकि एक्जामिनर जो है वह ऐसे कुछेन जालता है पेपर जो कि बहुत ज्यादा यूनिक हो यानि कि आभी तक पूछे भी ना गए हो तो यह कुश्चन जो है वो वेरी वेरी इंपोर्टेट है इसे आप याद रखिएगा मांडला यूपी में क्रामती का नेतरत्व जो है वो रानी अवंती भाई ने किया था हम एक बार दोबार से र परानी अवंती वाई ने क्रामती का नेतरत्व किया था नेक्स्ट पर चलेंगे आप यह जो नेतरत्व करता है इनको अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि इसमें से एक कुश्चन जो है वो आपके अक्जाम में देखने को मिलेगा कुश्चन नमबर 12 1857 के सिपाही विद् इस वीडियो को देखेंगे ठीक है क्योंकि इस में से जो कुश्चन है वो आपके रीट में तो पूछे ही जाएंगे इसके रावा सेकंड ग्रीड और फस्ट ग्रीड में यह टॉपिक दिया हुआ है तो आप अच्छे से करेंगे तो 1857 के सिपाही विद्रों के दौरान भा इस टाउन ने क्या किया था यह जो भारत में गवर्नर जनरल का पथा इसे समाप्त कर दिया था और इसके बतले वाइसराय निक्त किया था तो प्रथम वाइसराय जो है वो लौड कैनिंग को ही निक्त किया गया था और अंतिम गवर्नर जनरल जो थे वो भी लाड कैनिंग और यह अगर भूमा कर पूछा जाए कुश्यन तो 1857 के दौरान जो गवर्नर जन्रल थे वो लाड कैनिंग ही थे ठीक है इसको अप अच्छी से याद रखेंगे कोई करन क्यूज ना हो कि लास्ट गवर्नर जन्रल लाड कैनिंग और फर्स्ट वाइसरा लाड कैनिंग ठीक है सेनापती जन्रल नीन ने बनारस और इलावा से क्रांतिकारियों को मुक्त करवाया था नेक्स्ट कुश्यन बादशा भादुर्शा जफर की मरत्यू के बाद बादशा के परिवार को लाल के लिए से निकाल कर कहीं और बसाया जाएगा यह किसने कहा था कि भादुर्शा की मरत्यू के बाद उनके परिवार को लाल के लिए से निकाल कर कहीं और बसा देंगे तो नेक्स पर चलेंगे 1856 में किसने कहा कि बाहदुर्शा अंति मुगल समराठ होंगे वह उनकी म्रत्यूं के बाद उनके किसी विवनसास को बादशा नहीं माना चाहेगा तो ये कथन जो है वो कहे थे लॉर्ड कैनिंग है थीक है तो लॉर्ड कैनिंग ने कहे थे तो अठारा सो उनचास में लॉर्ड डल्हुजी ने क्या कहा था कि बहादुर्शा की मृत्यू के बाद बादशा के परिवार को लाल कले से निकाल कर कहीं और बसा देंगे और देखो थोड़े टाइम के बाद लॉट कैनिंग आते हैं वो क्या कहते हैं कि भादुर शाह अंते मुगल सम्राड होगे उनकी म्रत्यों के बाद उनके किसी भी मनसा उसको बाद्शाह नहीं मानेगे केवल राजकुमारी मानेगे तो यह कितना अचंबे वाली बात है कि अंग्रेजों ने भादुर शाह के जीवित रहते हुए ही उनके बारे में दो बाते घ्लियर कर दी ठीक है तो उस समय भादुर शाह के उपर क्या भीतर मैमार है ठीक है वहां वह देजा था तो अंग्रीजा ने क्या किया थाकि दिली परकजा कर लिया था और भात व्थ shifts ये जने जाते घ्थर बता दूं पहु कि बहादुर्षा 2 जो है कि वह वाले भात ब्रहदशा नहीं है सब उल्हेतृ। नाम से भी जाना जाता है, जविपले से जोचनाम से लिए और नंगु PBB. उन्हेनए उन्हेस कितना बद नसीब है सब्सक्ताइस, ंत श्रक मात्रु भूमी पर दोगल जमीन भी नहीं मिली ठीक है next question करेंगे I hope आपको इन बातों से यह कुशन जो है वो याद रखने में आसानी होगी कि राजिस्थान में 1857 की सुरुवात कहां से हुई थी राजिस्थान में 1857 की क्रांति की सुरुवात कहां से हुई थी नसीराबाद में तैनाथ पंदरवी नैटिव बंगाल इंफेंट्री के सैनिकों ने अपने अधिकारियों पर हमला कप किया था तो उन्होंने 28 में 1857 को हमला किया था नेक्स्ट कुश्यन नीमच में किस सैनिक ने कर्नल अबॉड को चनौती दी नीमच में किस सैनिक ने कर्नल अबॉड को चनौती दी थी इसका अंसर सोची आप बताने की कोशिश करें कि नीमच में किस सैनिक ने कर्नल अबॉड को चनौती दी थी तो इसका राइट अंसर नेक्स्ट्क्वूश्चन नीमच में क्रांती कब हुई थी? नीमच में क्रांती के बाद अंग्रेजों ने भाग कर कहां सरन ले थी? शराईट अंसर होगा उधेपुर में इसके राइट आंसर होगा कप्तान शावर्ष कप्तान शावर्ष जो है वो बैवार की सैना लेकर निमज आए थे निमज के बारे में हमने दो अंग्रेज अफसर्स के नाम पड़े हैं है मुहमद अली बेग ने कर्णल अबॉर्ट को नीमच में चुनौती दी थी कप्तान सावर्ज जो मेवाड की सेना लिकर नीमच आये थे ठीक है ऐसे थोड़ा सा एक दो कुश्यन को आपस में कोर्रेलेट करके पड़ेंगे ना तो आपको याद रहें गए लेक्स्ट कुश्चन अबू में अंग्रेजों का विरोथ कब किया था तो इसका राइट अंसर है 21 अगस्त 1857 कब किया था 21 अगस्त 1857 यह जो चैप्टर है वह आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है ठीक है आप इसको एक्नॉर मत करिएगा प्लीज क्योंकि यह आपके एक्सा स्थान से समझ कर तो आपको यह लर्न हो जाएंगे एरिनपुरा के सैनिकों की भेट कौन से स्थान पर आववा के ठाकुर पुशाल सिंग से हुई थी तो इसका राइट अंसर होगा खेरवा नामक इसान इसे आप याद रखेंगे क्योंकि यह बहुत ज्यादा इंपोर्ट है कि खेरवा नामकिस्तान पर एरिनपुर के सैनिकों की भेंट जो है वो ठाकुर पुशाल सिंग से हुई थी नेक्ट कुश्यन कहां के महराचा ने सैनिक में विरोध का समाचार मिलते ही अपनी सैना क्रामतिकारी सैनिकों के विरोध भेजी इसका सहीं आंसर होगा जोड़ के महराज तक्त सिंग ने सैनिक विरोध का समाचार मिलते ही अपनी सैना क्रामतिकारी सैनिकों के विरोध भेजी देखिए अब आप दुबारा से की एक और गद्दार है जो ठाक्रामति में थे नेक्स्ट विश्यन कुशाल सिंगी सैना ने जोदपूर की सैना को किस स्थान पर हराया था इसका राइट अंसर होगा कि पितोड़ा नामा अकिस्थान पर 8 सितंबर 1857 को पितोड़ा नामा किस्थान पर कुसाल सिंग की सैना ने जोदपूर की सैना को हराया था नेक्स्ट कुश्चन आओवा कि कुसाल सिंग और जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस के बीच 18 सितंबर 1857 के युद को किस नाम से जाना जाता है तो इसका राइट अंसर होगा उसे चैलवासा का युद्ध या गोडे काले का युद्ध के नाम से जाना जाता है तो आप इन दोन नामों को याद रखेंगे कौनपोन से नामों को एक तो 18 सितंबर 1857 को जो युद्ध हुआ था उसे चैलवासा का युद्ध और गोरे काले का युद्ध का जाता है जो उशाल सिंग और जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस के बीच में हुआ था ठीक है और सेकिर विथोड़ा न अग्रिचों ने 1832 में एक सैनिक अधिकारी की निक्ति की थी राजिस्थान में तो उसे एजीजी के नाम से जाना जाता है जो कि एजेंट टू गवर्णर जंडर कहलाता है ठीक है तो नेक्स्ट कुशन चलते है राजिस्थान में प्रथम एजीजी किसे निक्ति किया गया राजिस्थान में जो 1832 में सैनिक अधिकारी की निक्ति की थी तो जो प्रथम एजीजी था वो कौन था तो उनका नाम है लॉकेट जो की अजमेर में निक्ति किये गए थे क्योंकि आंग्रेजों ने अजमेर को अपना मुख्याले बनाया हुआ था नेक्स्ट कुशन राज च्टि कौन थे उनका नाम है पैट्रिक लोरेंस 1857 में पैट लॉरेंस खोफो lea Justine to Governor General चंडल निक्ति कि हा गया था नेक्स्ट घूषण उसका क्रांतिकारियों ने जो सर काठकर आऊगा की द्वार पर लेट का दिया था तो वो थे मैंक मोसंड कौन थे जोदपुर में मैंक मोसंड next question शहावपुरा रियासत ने दिल्ली जा रही क्रांतिकारी सैनिक और अंग्रेजों में से किसकी साहता की थी जब दिल्ली की और पूच कर रहे थे सैनिक तो उनके पीछे अंग्रेज थी तो सहावपुरा रियासत जो उस समय सबसे छोटी रियासत थी इसने भी बहुत बहादूरी से अपना काम किया था 1857 की क्रांती में तो उन्होंने क्रांती कारियों की हेल्प की थी जन्वरी 1858 में किसके निद्रत्व में सैना ने आउवा पर आक्रमन किया था जनवरी 1858 में कुसाल सिंग ने किस सामन्त के यहां सरण ली थी इसका राइट हमसर होगा सलूंबर के सामन्त ठीक है सलूंबर के सामन्त जो थे उनकी यहां पर कुसाल सिंग ने शरण ली थी किस ठाकुर ने अंगरीजों के सामने आतम समर्पर किया था तीन साल अंग्रेजों का सामना करने के बाद 1860 में ठापुर कुसाल सिंग ने अंग्रेजों के सामने आतम समर पर कर दिया था किसा आयोग में कुसाल सिंग पर मुकतमा चलाया वो बाद में बरी कर दिया ऐसा कौन सा आयोग था जिसने कुसाल सिंग पर पहले तो मुकतमा चलाया था उसके बाद उन्हें सही साबित हो जाने पर उन्हें बरी भी कर दिया था तो वो था टेलर आयोग टेलर आयोग ने कुसाल सिंग पर मुकतमा चलाया और बाद में उन्हें बरी कर दिया कोटा में करांती कब हुई थी इसका राइट आंसर होगा 15 अक्टूबर 1857 को कोटा में करांती हुई थी नसीराबाद में कब हुई थी 28 में 1857 नीमच में 3 जून 1857 कोटा में 15 अक्टूबर 1857 नबाया था नाराव सेनिकोर को ने रेजिदैंसी पर आपर मेजर बर्टन का से काटकर कहा घुमाया था इससे पहले जोट पूर के एजेंट थे मैध मुसंं उनका सरकाट के आउबा की दिवार पलटका दिया गया था और मेजर बर्टन का सरकाट कर कोटा शहर में घुमाया गया था नेक्स्ट कुश्यन कोटा शहर को क्रामतिकारियों समुक्ते किस ने करवाया था इसका राइट अंसर होगा मार्च 1858 में जनरल रॉबर्स की नेतरत वाली सैना ने कोटा शहर में कोटा शहर को ग्रामतिकारियों समुक्त करवाया था ठीके प्रेंट्स आप पॉस करके भी इन कुश्चिन्स का आंसर देने की कोशिश करिए यदि आपने ये चैप्र बिल्कुल भी पढ़ा नहीं है तो आप इन्हें डेटेल से समझिए और इन्हें बार-बार यात करिए और यदि आपने चैप्र पढ़ लिया है तो इन्हें कोश्च्ट सीरीज समझ कर करिए आप पॉस करिए उसके पाद इसका आंसर दीजिए और प भूसा इसासितना। नजयराब EPA कय TOM के राजाओं का सुष्यस के उन्हों कि उभल तुफान में इनू राजाओं में इनू ने मतलग राजाओंने तुफान में राजाओं सुफान में और मतलब ग्या तो हमारी कयरी में पर sagrat तूफान में तरंग अव्रूत का कारे नहीं किया होता तो ये तो पहले से ही भारत से बाहर निकल जाते नेक्स्ट विश्यन 1857 में राजिस्थान का भामाशा किसे कहा जाता है आपने महाराना प्रताप के समय जो भामाशा उनके बारे में तो सुना ही होगा कि उन्होंने अपनी पूरी संपत्ती जो थी वो महाराना प्रताप को उनके पूरी समय में दे दी थी तो 1857 की करांती में राजिस्थान का भाम उनला के तो आउवा की जो गाली मता हैं जिनके 10 शेरवचांग heck riding art 하고 नेक्स्ट कुश्यान में auf 167 कीoya podcasts में किसा में इस कूश्अ को तो आप इँ Hankny आए लगा लें और इस कुश्चन को तो ऐसे याद कर ले विल्कुल आपको एक भी इसमें से पॉइंट जो है जो मैं आपको बताऊंगी एक भी आपको है न मिस नहीं करना है आपको अच्छे से इने लर्ण कर लेना है कि राजिस्तान में उस समय 1857 की क्रामती के समय छह चामिया थे कितनी छह आपने ध्यान से सुनिए नसीरावाद नीमच एरिनपुरा देवली व्याबर और खेरवाड़ा दोबारा से सुनिए नसीरावाद नीमच एरिनपुरा देवली व्याबर और खेरवाड़ा जो व्याबर और खेरवाड़ा थे इन दोनाने 1857 की क्रामती में भार नहीं लिया तावन की क्रांती के समय अंग्रीजों द्वारा जैपूर भरतपूर, कोटा, जोदपूर व उद्यपूर में नियुक्त पॉलिटिकल एजेंटों के नाम बताईए उध्यपूर में शालों ठीक है रप रिपीट में इडटेंवा नंबर तो नेंस्ट कुष्च नमबर 23 यहूह या में आक तो नसीराबाद में 28 मही को, नीमच में 3 जून को, क्राम्ती की कमान नीमच में स्वरूट सींग में समाली हुई थी डेवरी में 5 जून को, एरिनपुरा में 21 अगस्त को, ठाकुर कुसाल सीं में, विठोडा में 8 सितंबर, और कोटा में 15 अक्टूबर को, जै दयालवा महराव खाने क्रांति की कमान समाली हुई थे स्टार्ट करेंगे क्लास 8 का चैप्टर 19, आधनिक भारत में होने वाले वैचारिक परिवर्थन और समास सुधारक, तो चलिए स्टार्ट करेंगे, बंगाल में पुनर जागरन की सधी किसे माना जाता है, बंगाल में पुनर जागरन की जो सधी है, वो किसे माना जाता है, किस महान समास उधारक ने नारी सिक्षा पर बल दिया था तो फ्रेंट्स मैने चैप्टर्स को बढ़कर अच्छे से समझ कर एक एक कुश्यन्स को निकाला है तो आप इन हर कुश्यन्स पर ध्यान देंगे ठीक है क्योंकि आपके एक्जाम में कोई भी कुश्यन्स पूचा जा सकता है तो बंगाल में इश्वर्चंद विद्या सागर ने नारी सिक्षा पर बल दिया था तो देखिए दो चीज़ ने पता लग ड़ी कि इश्वर्चन्द विद्या सागर ने कहा पर नारी चिक्षापर बन दिया था बंगाल में और इश्वर्चन्द विद्या सागर कहा के थे बंगाल के है नेक्स के प्रियासओं से अठारारा विवाय को अ क्या गया था इसको에 याद रखेंगे नेथ्ट कुष्यन गाम्म सभा का गठन किस ने किया था करन्स वाक है तो अठाइस तो EL आधर अठाश्य इसलिए में कलकत्त में राज्राम होन यह ने किया था उसके बाद इसी ब्रह्साबा को त feel समाच के नाम मैं बदल दिया गया था ठीक है तो समाच में यह वह आढहल को कलकत्ता में राजा रामोहन राय ने किया था नेक्स्ट कुश्चन राजा रामोहन राय का जन्म कहां हुआ था इसका राइट अंसर है राजा रामोहन राय का जन्म बंगाल के जमीदार ब्रहमन परिवार में हुआ था इसे आप इग्णोर नहीं करेंगे यह तो बहुत इजी किस ने किया था सती प्रथा का विरूद किस ने किया था इसका राइड आंसर होगा राजा राम मुहंडाय ने सती प्रथा का भी विरूद किया था ठीक है सागर के प्रियासों से जिसे माननेता मिली थी वह है 1856 में एक अधनियम बना था नेक्स्ट कुश्चन तो इन दोनों को याद रखेंगे सती प्रता के गुरुद्ध कानून 1839 में विद्वा पुनर विवा अधनियम 1856 में सत्य सोदक समाज की स्थापना किस ने की थी इसका राइट अंसर होगा जोतिवा फूले ने जोकी पूले में की थी ठीक है जोतिवा फूले ने पूले में सत्य सोदक समाज की स्थापना की थी नेक्स्ट कुश्यन धर्म पर चर्चा करने के लिए प्राथना समाज का गठन किस शहर में किया गया था इसका राइट अंसर होगा महाराश्ट के पूने शहर में धर्व पर चर्चा करने के लिए प्राथना समाज का गठन किया गया था जोतिवा फूले ने किस विवस्था के विरुद निरंतर संगर्स किया था इसका सही आंसर होगा जाती विवस्था के विरुद इसका राइट अंसर होगा जोतिवा फूले जोतिवा फूले जोतिवा फूले जोतिवा फूले की पत्नी का क्या नाम था इसका सही आंसर है जोतिवा फूले की पत्नी का नाम सावित्री बाही था नेक्स्ट कुश्यन सर सेद एहमद खान का जन्म कहां हुआ था इसका राइट अंसर है दिल्ली में 1817 में नेक्स्ट कुश्यन सर सेद एहमद खान ने मोहमडन एंगलो ओरियंटल कॉलेज की स्थापना की थी और यह कहां के थे दिल्ली के थे नेक्स्ट कुश्यन इसका आंसर है समास उधारक सर सेद एहमद खान के यह कहतन है कि जो हिंदू मुसल्मान है यह दोनों जो अलग लग धर्म के लोग है यह भारत की दो आखे है इन्हें अलग नहीं किया जा सकता सर सेद एहमद खान का निधन कब हुआ था तो सेद एहमद खान का जन्म जो है वो दिली में अथारा सु सत्या में हुआ था और इनकी मुरत्यू जह है वो 1898 में अलिग्गार में हुई थी स्वामी दयानन सरसुती का जन्म कहां हुआ था? स्वामी दयानन सरसुती के बच्पन का जन्म कहां हुआ था? स्वामी दयानन सरसुती के बच्पन का जन्म कहां हुआ था? स्वामी दयानन सरसुती के बच्पन का जन्म कहां हुआ था? स्वामी दयानन सरसुती के बच्पन का जन्म कहां हुआ था? तो देखिए कोई भी जो फैक्टर है और कोई भी पॉनिट जो चोड़ा नहीं है जो आपके एक्जाम में आए और आप वहां सोचने बैड़ जाएं कि यह कोशन जो है वो मैंने पड़ा ही नहीं तो आपका कुशन जो है वो आपके मादमिक सिक्षाबूर की 6-10 मैंसे ही पू स्वामी विर्जानंद से ज्यान प्राप्त किया था किसे किया था स्वामी विर्जानंद से ठीक है नेक्स्ट कुशन स्वधर्म स्वदेश स्वभासा इन शब्दों का प्रयोग सबसे पहले किस ने किया वेरी वेरी इंपोर्टेंट कुशन स्वधर्म स्वदेश स्वभास सब्सक्राइब किया नेक्स्ट को वीदो की ओर चलो सथ्य को ग्रहन करो यह गतन किसके हैं यह तो अपने स्कूल्स में भी आपने सुने होंगे कि वीदो की ओर चलो कर ना लगा किसमें दिया था स्वामी दयानन सरस्वति ने किसे मिलते थे सही जवाब है उनकी विचार बाल गंगादर तिलक से राजा रामुहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी स्वामी विवेकानन्द का जन्म कब हुआ इसका राइट आंसर है 12 जन्वरी 1863 TCA में कलकत्ता में स्वामी विवेकानन जीता जन्म हुआ था स्वामी विवेकानन का बच्पन का लाइट आंसर है नरेंद्र दथ ता और आपके लिए एक कुश्यन है कि स्वामी दयानन सरसोती के बच्पन का क्या नाम था तो सोचिये इसका आँसा पटाफट बताने की कुशिश करें जी हां स्वामी द्यानंद स्रस्षति के बचपन का नाम गोल शेंकर था और स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम नदे नियुटम दक न्हक्त ले बचतॉ स्वामी विवेकनन्द की गुरु का क्या नाम था इसे इन दोनों को ओरेलेट करेंगे कि स्वामी धैनंद सरसुत्ती के गुरू, स्वामी विवेका नंद जी के गुरू, रामकृष्ण परम हंस नेक्स्ट कुश्यन रामकृष्ण परम हंस ने स्वामी विवेका नंद का नाम क्या रखा था? राम कृष्ण परम हंच नहीं स्वामी विवेका नंद का क्या नाम रखा था स्कराइट आंसर है विविदी शानन्द क्या रखा था विविदी शानन्द थोड़ा टिपिकल नाम है लेकिन राम क्रिश्ण परम हंस ने स्वामी विवेकानन्द का नाम विवि दिशानन्द रखा था next question किसके कहने पर उन्हों ने विवेकानन्द नाम अपनाया इसका राइड आंसर है स्वामी विवेकानन्द जी ने खेट्री के जो महारास थे उनके कहने पर विवेकानन नाम अपनाया था स्वामी विवेकानन ने अमेरिका के किस शहर में धर्म समेलन में भाग लिया यह कुशन बहुत बार कुशन अभी तक कई अबर पूछा भी जा चुका है और आगे भी आने की संभावना है कि स्वामी विवेका नंजी ने अमेरिका के किस शहर में धर्म सम्मेलन में भाग लिया था और कभ लिया था तो इसका राइट अंसर है स्वामी विवेका नंजी ने शिकागो के धर्म सम्मेलन में भाग लिया था ठीक है, नेक्स्ट कुश्चन करेंगे, राम क्रिश्न मिशन की स्थापना किस ने की, राम क्रिश्न मिशन की स्थापना किस ने की थी, राइट आंसर है, स्वामी विवेका नंद ने अपने गुरु राम क्रिश्न परम हंस के नाम पर राम क्रिश्न मिशन की स्थापना की थी, स्काराइट आन्सर है स्वामी विवेका नंद जी अलवर्व खेतडी में गये थे और खेतडी के महाराजा जो थे उनके कहने पर ही इनों ने अपना नाम विवेका नंद रखा था विवि दिशा नंद के बाद तो इनके गुरू थे राजिस्थान के करॉली अजमेर चित्तोडगर उद्यपूर जोदपूर की यात्रा किस समासुधारक ने की थी? स्वामी दयान अंसर सुती ने परोब कारणी सभा की स्थापना कहां की थी? स्काराइट अंसर है 1883 में उदेपूर में नेक्स्ट कुश्यन भारत में थियोसोफिकल सुसाइटी की स्थापना किस ने की? जन जाती वर्ग के लोगों के समा सुधारक कौन है? संप्सभा की स्थापना किसने की थी? तो संप्सभा की स्थापना जो है वो? गोविंद गुरु जी जो समा सुधा रखते उन्होंने 1883 में की थी कपी थी 1883 में गोविंद गुरु जी ने समसभा के इस्थापना जो है वो जंजाती वर्ट के लिए की थी Next question गोविंद गुरु का जन्म किस परिवार में हुआ था गोविंद गुरु का जन्म किस परिवार में हुआ था आपको कुछ याद आया होगा जिस जिस बच्चे ने लास्ट येर जो रीट का एक्जाम दिया था उसने यह कुशन आया हुआ था कि गोविंद गुरु जी का जन्म जो है वो किस परिवार में हुआ था तो उसका right answer था गोविंद गुरु का जन्म दूखंड पर इवार में हुआ था आप यह भी याद रखिये कि उनका जन्म दुन्गर पूर में बार्शिय गाउं में लुए था नक्रशन गुषह नौभिंच गुरु के अत्रिक्ट किसने जनजाती बर्ट के लोगों में समा सुधारका करे क था नेक्स्ट कुश्यन राजिस्तान में सती प्रthाल पर सर्व प्रतम जो रोक है वो प्रकशल गया तीं यहां पर रोक आएगा जिस्ताना सती प्रथा पर सब्सार करतम पावं दि या रोक कहां लगाई गई थी तो इसका रइटांसर होجा बुंदी में 1822 में कब लगाई गई थी सती प्रता पर रो बुंदी में 1822 को Next question बास वाड़ा में मानगल पहाडी पर चल रही गोविंद गुरु की सभा अंग्रेजी सेना ने कब आक्रमन किया था बास वाड़ा में जो मानगल पहाडी पर अंग्रेजी सेना ने आक्रमन किया था और इसमें बहुत सारे जंजाती रोग मारे भी गए थे और इसे जलिया वाला वाग हत्या कांड जो सेकिंड है यह भी कहा जाता है क्योंकि यह है जल जलिया वाला हत्या कांड के समय जो नरसंगहार हुआ था उसी तरीके से अंग्रेजों ने यहाँ पर भी गोलियां चलाई थी और बहुत सारे जंजाती मारे गए थे गोविंद गुरु के द्वारा कौन सा आंदोलन चलाया गया था यह आंदोलन जो है वो जंजाती आंदोलन के रूप में विख्यात है और यह बहुत जदा इंपोर्टेंट कुश्यन है कि गोविंद गुरु जी ने कौन सा आंदोलन चलाया था इसका राइट आंसर है भगत या भील आंदोलन जिसे कहा जाता है गुविंद गुरु ने जो आंदोलन चलाया था उसका नाम था भगत या भील आंदोलन जो की जंजाती जो थी उनके लिए चलाया था लिय्स QS राजिस्थान में निम्र्पू प्रख्व प्रख्वय हैं मांव्यपर ताकन प्रख्व कब लगाी था चती प्रख्व नेघनुझे पर तुम पर यहाई गई थी कि भूंडी में अथारा सो बाइस मैं लंगाई गई थी time प्रतापर पर रोक कोटा में 1834 में त्याग प्रतापर रोक जोदपुर में 1841 यानी 1841 में मनव्यपार पर जैपुर में 1837 में और डाकन प्रता उदैपुर 1853 में इनकुलपुर्थाओं पर रोक दादिस्थान में लगाई गई थी, दुबारा से रिपीट कर लेंगे, सब्सक्राइब करें तो कोई बात नहीं लेकिन आप जो है वो इन स्थानों को याद रखेंगे ठीक है और जो आभी सती प्रथा पर जो रोख है वो कहां लगाईगी थी बूंदी में नेक्स्ट कुस्चन पर चलेंगे राजिस्थान में 1929 में किसके प्रयासों से बाल विवा पर रोख लगाई गई थी और राजिस्थान में सती प्रथा के विरुद्ध जो कानून है वो कब बना था 1839 में और विद्वापुनर्विवा अधनियम ये कब बना था 1856 में ठीक है और राजिस्थान में 1929 में बाल विवा पर रोख लगाई गई थी नेक्स्ट कुश्चन दलितों द्वार के शेत्र में किसने कारे किये थे इसका सही आंसर होगा चांद करण शार्दा और उनकी पतनी सुकता देवी इन्होंने दलितों द्वार के शेत्र में कारे किया था अलगर के महराज़ा जैसंग ने अपना सलहकार किसे नुक्त के ताद कालिग समा सुधार को के नाम लिखिए इसमें हम जो भी हमने अभी समा सुधारक पड़े हैं राजिस्थान के उन सभी को मैंने इसमें इन्क्लूड कर लिया है ताकि आको एक साथ लर्ण करने में कोई परिशानी ना हो तो राजिस्थान के जो तातकालिक समाज सुधारक थे वो कौन है चांद करन शार्दा और उनकी पत्नी सुखदा देवी ठीक है न जिन्होंने दलितनोंग त्वार के शेत्र में कारे किया था और अलवर में पंडित हरी नाराया शर्मा जिन्हें महाराजा जैसिंग ने अपना सलाकार न्युक्त किया था ठकर भापा कुबर मदंग सी और मामा बालेश्वर दयान यह सभी समाज सुधारक जो है वो राजिस्थान के तातकालिक समाज सुधारक थे ठीक है तो यह जो चप्टर है वो आपको कंप्लीट होत ऐसे ही हम दीरे-दीरे करके क्लास स्टैंसे तक कंप्लीट कर लेंगे स्टार्ट करेंगे चैप्र नंबर 20 भारत की आर्थ विवस्ता पर अंग्रेजी शासन का प्रभाव इस चैप्टर में केवल 15 कुश्चन ही निकले हैं और क्योंकि यह जो चैप्टर है वह बहुत छोट इसका सही जवाब होगा 1498 इसवी में भारत आया था वासको डिगामा और वह पंदरवी सदी थी उस टाइम ठीक है वासको डिगामा पंदरवी सदी के भी 1498 में भारत आया था नेक्स्ट कुश्चन अंग्रेज कंपनी हिंदुस्तान के साथ व्यापार करने वाली सबसे वड़ी यूरूपिय कंपनी कंपनी अंग्रेज कंपनी जो इस इंडिया कंपनी थी वह हिंदुस्तान के साथ व्यापार करने वाली सबसे बड़ी यूरूपिय कंपनी कब बन गई थी इसका सही जगहों पर भारत के अपने कपज़े में ले लिया था नेक्स्ट कुश्चन कंपनी के गवर्नर को मीर काशिम ने पत्र कब लिखा था तो इसका राइट आंसर होगा 1622 इस वी में कब लिखा था 1622 इस वी में नेक्स्ट टुश्चन ब्रिटिश शाष्चन के आर्थिक परणामों की अलोजना किसने की तथा संपत्ती के निकास का सबसे पहले विरोध किसने किया था कौन थे ऐसे जिन्होंने ब्रिटिश शाष्चन के जो आर्थिक परणाम थे उनकी अलोजना भी की थी और जो भारत से संपत्ती का निकास हो रहा था उसका विरोध सबसे पहले किया था तो वो थे दादा भाई नो रोजी कौन थे दादा भाई नो रोजी नेक्स कुशन पर चलेंगे पार्लिया मेंट में कुछ खास कपनों को चोड़कर बाकी के इस्तेमाल पर रोग कब लगाई गई थी इसका राइट आंसर है बंगाल में जूट उध्योग की स्थाफना की गई थी नेक्स्ट कुश्चन ये कुश्चन जो है ये उस टाइम के है जब भारत की अर्थ वेवस्था पर अंग्रेजी शाशन का प्रभाव पढ़ रहा था तो कुश्चन नमबर एट है बागान उध्योगों के अंतरगत कि इनका उड़्योग इनका विकास किया गया था एसका राइड अंसर होगा चाए कहवा वर नील ऊध्योग इनका विकास जुआ वो किया गया था नेक्स्ट कुश्चन पर चलुंगी इंग्लेंड में उद्योगी क्रांती का सूत्रपात कब हुआ था तो इसका राइट अंसर है अठारवी सदी में यूरोप में विशेशकर इंग्लेंड में उद्योगी क्रांती का सूत्रपात हुआ था नेक्स्ट कुश्चन करेंगे बंबई वा कलकत्ता किस दसक में व्यापारिक बंदरगाहों के रूप में विक्सित हुए थे तो इसका राइट आंजर होगा 1780 के दसक में बंबई वा कलकत्ता व्यापारिक बंदरगाहों के रूप में उबरकर सामने आए थे कौन-कौन से थे वो बंबई और कलकत्ता जो की फुल्यापार की द्रस्टी से बंदरगा के रूप में विखसेत हुए थे सत्रवी सताप्दी का सबसे महत्वपून बंदरगा कौन सा था उसका नाम बताना है तो वो बंदरगा था मचली पटनम वो बंदरगा था मचली पटनम नेक्स्ट कुश्चन अंग्रेजों द्वारत को लूटने का सीधा तरीका क्या था अंग्रेजों द्वारत को लूटने का सीधा तरीका क्या था तो ये तो आपको इतने सारे कुश्चन सापने अटेम्ट कर लिये तो आपको ये मालूम हो जान आप कच्छा माल ले दिजह अंग्रेज किस रूप में प्रत्यक्स मार करते थे? आप आप कच्छा माल बना देगे तो आपके पास इतनी टैक्नीक इतनी अच्छी नहीं है अगर बार्तिय होते तो उनके इस जाल्साजी में नहीं हैं उस से बापर करेंगे और इस तरीके से धिरे ठिरे उन्हें लूटना गया था और अन्तर टक हो ने लूटते गए है नेक्स्ट में है कि किस नीति के तहट इंग्लैंड में भारत के बने शूती वस्ति वस्ता थे इनगे भारत का ही कच्छा कप्र जो था कच्छा माल था इंग्लैंड में जाता था We उस पर तो भारी सुल्ख लगाया जा रहा है लेकिन जो इंडिया में इंग्लेंड से जो आया था उस पर कोई भी शुल्ख नहीं THा אני की इंडिया से जो बाहर जा रहा था उस पर कोई लुग नहीं था तो वो कि इस वीटियो की इस वीडियो उसे लिफित चॉन san Bernard Bay jis कॉर्च करना के लिए उसे इसंडियो राज वारत का इंति पाइश और्स लिफाट रट वई responsabil है उसका यह चाक्रवशन का बनेольшे बाट क्रेंवें Him. चंटल कौन था तो आपने 1857 की क्रांती का जो चैप्टर था वो पढ़ लिया होगा उसमें मैंने अच्छे से एक्स्पेइन किया था कि 1857 की क्रांती के बाद वारत का प्रथम वाइसराइक और अंतिम जो गवर्नर चंटल था वो तो इसका राइट अंसर होगा लॉड के इंग जब 1857 की क्रांती जब अप्डारम होई थी जब गवर्नर जन्दल का पद था तो उसमें लॉड कैनिंग थे ठीक है जब प्रथम वाइसराय लॉड कैनिंग बने थे नेक्स्ट पूश्यन नरम दल को संतुष्ट करने के प्रयास में कौन सा एक्ट पारित किया गया था इसका सही जवाब है अठारसो एक्ट है यह बहुत ज़्यादा इंपोटेंट है नेक्स्ट कूश्यन जो भी कूश्यन इंपोटेंट होता है वो मैं आपको बताती जाओंगी गवर्नर को किसी प्रांतिय सरकार द्वारा बनाए गए कानून को रद्ध करने वज अंसोधित करने का अधिकार किस एक्ट के अंतरगत दिया गया था तो वो एक्ट था भारत परिशद अधनियम 1861 का कि वो किसी भी प्रांतिय सरकार द्वारा जो भनाए गई खानूने उनको रद भी कर सकती है और उन्हें मोडिफाइड भी कर सकती है गवर्नर की कारेकार्णी परिश्यत की साधारन सदस्यों की संख्या चार से बढ़कर पांच किस एक्ट के तहप की गई गई तो वो किस एक्ट की अंतरगत कर दी गई थी इस राइट आंसर है भारत परिशद अधनियम 1861 नेक्स्ट कुशन चुनाप पधिती की सुर्वात किस इद नेक्स्ट की गई थी तो भारत परिशद अधनियम 1892 ऐसा अधनियम के अंतरगत चुनाप पतध्यति की सुर्वात की गई थी भारत के समवेधानिक विकास की दिसा में अगला कदम किस अदिनियम का था? जिसका सही जवाब है भारत परिशद अदिनियम 1892 के बाद जिसमें चुनाप पदिति की शुरुआत की गई थी उसके बाद भारत परिशद अदिनियम 1909 आया था ठीक है? जिसने समवेधानिक विक प्रियास की दिशा में बहुत प्रियास किया था नेक्ट कुश्यन भारत परिशाद अधनियम 1909 इसके जन्दाता कौन थे और उस समय गवर्नर जन्दाता कौन थे इस कुश्यन का जो आंसर है इसे आप अच्छे से याद कर लेंगे कि उस समय भारत सचिव मारले तथा गवर् एप अधनियम के तहट मुसलमानों के लिए प्रतक मता अधिकार व प्रतक निर्वाचन शेत्रों की इस्थापना की गई थी इसका राइट अंसर है, मुसल्मानों के लिए प्रथक मताधिकार वा प्रथक निर्वाचन शेक्रों की स्थापना भारत परिशद अधनियम 1909 में की गई थी नेक्ट कुशन पर चलेंगे प्रांतों में दुएद शाशन की सद्नियम द्वारा लागू किया गया इसका राइट अंसर होगा उनिशन इसका भारत सरकार अधनियम 1909 में दुएद शाशन को लागू किया गया था किस अधनियम के तहट भारत सरकार से मिलना तैह हुआ ऐसा कौन सा अधनियम था जिसके तहट भारत सरकार से जो वेतन मिलता था वह भारत सरकार से मिलना तैह हुआ कि इसका राइट अंसर है 1911 का भारे सरकार अधियाम जिसके अंतरगत भारे सरकार से जो बेतन जिवता था वह अंग्रेजी कोस्स से मिलने लगा next question Montague Champs Ford अधियाम किस act का नाम है Montague Champs Ford अधियाम किस act का नाम है किस सूची के अंतरगत शामिल किया गया इसका राइट अंसर होगा केंद्रिय सूची के अंतरगत टीक है यह सभी यह सभी जो है वो उस टाइम के हैं जब ब्रेटिस कालीन भारतिय सासन विवस्ता किस सूची के अंतरगत आते हैं इसका सही जवाब होगा यह सभी प्रांतिय सूची के अंतरगत आते हैं और विदेशी मामले रक्षा केंद्रिय सूची के अंतरगत आते हैं नेक्स्ट कुश्यन यदि आपको मेरी स्पीड जो है वो थोड़ी पास्ट लगे तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा कि थोड़ी स्पीड पास्ट है तो मैं थोड़ा कम करने का प्रयास करूँगी भारत में संगहात्मक सरकार की स् तो इसका सही जवाब होगा भारत शाषन अधनियम 1905 भारत शाषन अधनियम 1905 नेक्स्ट कुश्यन प्रांतों में दुएत शाषन समाप्त कर केंद्र में दुएत शाषन को कब लागू किया गया भारत में दुएत शाषन समाप्त कर केंद्र में दुएत शाषन को कब संगीया न्यायाले कि सापना किस अद्नियम के अंतरगत की गई ती इसका सही जवाब होगा unless Więان को भारत से अलक किस एकट कीcm की तहत किया गया था इसका सही आंछर है 1925 का भारत शाशन अद्नियम के अंतरगत बर्मा को भारत से अलग किया गया था पहले ये भारत का ही पार्ड हुआ करता था इस्थाई वा उच्छ सदन किसे कहा गया है तो ये बहुत चादा easy question है और इसका अंसर आपको पता होना चाहिए इस्थाई वा उच्छ सदन किसे कहा गया है तो राज्य सभागो इस्थाई सदन या उच्छ सदन कहा जाता है next question राज्य सभा में 1935 के अंसर कितने सदस्यों का प्रावदान था राज्य सभा में 1935 के अंसर कितने सदस्यों का प्रावदान था सही जवाब होगा 260 अब इसका आंसर जो है वह लोग सभा वताएंगे ठीक है क्या बताएंगे इसका आंसर लोग सभा लेकिन हम जो बात कर रहे हैं, वो British Kalin, भार्तिय साशन व्यवस्था के समय, जो British Kalin, भार्तिय साशन व्यवस्था जब जिस समय थी, उस समय की बात चल रही है, ये तो निम्न सदन जो है, वो संगिय सभ़ा को कहा गया था, और इस सभ़ा क कारेकाल भी 5 वर्श था, जो आज भ मैं लोग सभा को संग्य सभा के नाम से बोलते थे तो संग्य सभा के सदस्वा की संख्या जो थी तीनसोपचतर थी और राज्य सभा के सदस्य थे वो तो 70 सेनंzna अन्चार भीमा जैसे विश्यों को कि सूची में रखा गया था है मैं दिखाई अंसर है संग सूची तो मैं एक बार और रिवाइज करें सम्फ़ादिक तीन सुची थी केंध्रय सूचि प्रांतिय सूचि और संुचिंद्रय सूचि में विदेसी मामली रक्षा डांक्य तार तो प्लीज इन्हें बार बार देखिए मैं इसलिए कहती हूं क्योंकि आपको इनसे इतना प्रॉफिट होगा कि बाद में आप कहेंगे कि हाँ मैंने विल्कुल सही चैनल को चूस किया था ठीक है और आप इनहें अगर यहां पर आपको यह थोड़ा कम लग रहा है लेकिन कोई कुश्यन में चुड़ने वाली नहीं हूं नेक्स्ट कुश्यन शिक्षा कानून और व्यवस्थाक्रसी कि सूची के अंतरगत आते हैं तो इसका राइट आंसर होगा प्रांतिय सूची जिसे हमने पहले भी डिसकस किया था कि प्रांतिय सूची जो है वो इस्थाने व्यवस्था से संबन्दित है नेक्स्ट कुश्यन विधी दीवानी तथा फौषदारी विजए कि सुची के अंतरगत आते हैं 뻥ी शुचा का depressed का कि सूची के अंतर आते हैं 울 likड़ती सूची के अंतरगत और िनक्स्ट उ치क्ण भारत्य शिक्षा का मेगना काटर के स्टेर्ट किसी कहा गया है। मेरी इंपोर्टेंट कुश्याह इस पर सि्टार लगा लीजिए। इसिए माइन में बठाली जिए। प्रापधान के लिए जैसे ग्यारा वर्स तक के बालग वालिकाउं के लिए व्यापक निशुल्क अनिवारे सिक्षा की विवस्ता के प्रापधान के लिए किसने यूजना पेस की ती तो है शिक्षा चलाकर सर जोन सरजीन्ट ने यह यूजना पेस की थी नेक्स्ट कुश्यन चाल्स वुड्ड डिस्पैच जो अठारा सो चंवन में आया था जिसे भार्ट के शिक्षा का मैगना काटा भी कहा जाता है इसके अंतरगरत उच्छे शिक्षा का माध्यम क्या रखा गया था नेक्स्ट कुश्यन किस एक्ट के बारे में कहा गया कि यह इतना अधिक खतरनाक एक्ट था कि इसने देसी भासा के समाचार पत्रों की स्वाधी इंता पर रोक लगा दी तो वो जो एक्ट था वो था अठारा सो अठार का वर्ना कुलर प्रेस एक्ट कौन सा था नेक्स्ट कुश्यन इलवर्ट बिल संबंधी विवाद किसके काल में प्रस्थत हुए इलवर्ट बिल संबंधी विवाद जो थे वो किसके काल में प्रस्थत हुए थे तो वो लौड रिपन के काल में प्रस्थत हुए थे नेक्स्ट कुश्यन आजादी के पूर्व राजि इस्तान में केंदर शाशित प्रदेश कौन सा था तो अजमेर जो था हो केंदर शाशित प्रदेश था इसका सही जवाब है अंगरेज रेसी देन्ट की निगरानी पर देजी रियासतों का शाशन चलता था नेक्स्ट कुश्यन, 1849 में जैपूर की राजमाता को किस पत से हटाया गया था? इसका सही जवाब है अभी बहावक के पत से हटाया गया था. किस ब्रिटिस एजेंट ने नियाय विभाग से शाषन विभाग को अलग कर दिया था? इसका राज्य में फॉसदारी वध दिवानी अतालतों की स्थापना की गई थी? किस राज्य में फॉसदारी व दिवानी अदालतों की स्थापना की गई थी? इसका राइट आंसर है जैपुर जैपुर राज्य में फॉसदारी व दिवानी अदालतों की स्थापना की गई थी नेक्स्ट कुश्चिन इसका right answer है इसका right answer है अभी भावक परिशाद का गठन इसका right answer होगा नावालिक कुमार के राजा बनने पर अभी भावक परिशाद का गठन किया गया था ठीक है Next question राजिस्थान में अंग्रेजी विवस्था का आरंब किस शेतर में हुआ था और चूकि आजादी के पहले जो है वो राजिस्थान में अजमीर के नर्शासित प्रदेश था और अंग्रेजों ने यहीं पर अपना मुख्याले बनाया था अजमीर में राजकुमारों को सिख्षित करने के लिए किस कॉलेज की स्थाबना की गई थी इसका सही आंसर है मेयो कॉलेज की किस की की गई थी अभी भावक परिशत का गठन उद्यापूर में कब किया गया था इस अभी भावक परिशत में नाबाली कुमार को राजा बनाया जाता था तो इसका गठन उद्यापूर में 1861 T3 में किया गया था नेक्स्ट कुश्चन में 1922 में उच न्यायाले के अनुरूप मुख्य न्यायाले कहां स्थापित किया गया था इसका राइट आंचर होगा विकाने रियासत में नेक्स्ट कुश्चन की सभी रियासतों में ब्रिटिस न्याय विवस्था की समान, न्याय विवस्था कब लागू की गई, तो इसी के साथ आपका जो चाप्टर 21 है, वो समाप्त होता है, तो अब हमने किया इत्त के जो चाप्टर 21 है, इसे कंप्लेट कर लिया है, चेप्टर नमबर 22 राश्ट्रिया आंदोलन कुश्यन नमबर 1 पहली बार कॉंग्रेस की बैठक कहां हुई वक इसके प्रयासों से हुई इसका राइट अंसर होगा पहली बार कॉंग्रेस की बैठक जो है बंबी की गोकुल दास तेच्वाल संस्कृत कॉलेज में 1885 इस्वी में हुई और यह है A.O.H.E. के प्रयासों से हुई इससे पहले जो इस बैठक है जो यह बैठक थी यह है पुना में होनी थी लेकिन पुना में प्लेक की बिमारी की वज़े से इसे बंबई में ही कर दिया गया अंग्रेज विरोथी असंतोस को वैधानेक रूप देने के लिए A.O.H.E. ने नई संसा का नाम क्या रखा इसकर राइट अंसर है अठाइस दिसंबर 1885 को यह डेट आप याद रखेंगे अठाइस दिसंबर 1885 को भारतिय राष्ट्री कॉंग्रेस का जन्म हुआ था और किसके प्रयासों से हुआ था? यह है A.O.H.E. के प्रयासों से हुआ था बंबई के गोकुलता स्टेजबा सस्ग्रित कॉलेज में इस लाइन को आप याद रखेंगे क्योंकि यह कई بार कुश्वन आप जुका है एक्सान में भारतिय राष्ट्री कॉंग्रेस के सबसे पहले अद्रक्ष कौन थे? इसका सही जबाब है बंगाल के ब्योमेस चंदर पैनर जी को राष्ट्रिय भारती राष्ट्री कॉंग्रेस का प्रथम अध्यक्षर बनाया गया था A.O. Hume कभी भी राष्ट्री कॉंग्रेस के अध्यक्षर नहीं बने इसका सही आंसर होगा बाल गंगादर तिलक को ही उग्रबाद का जनक कहा जाता है प्लेग कमिशनर की हत्या किसके द्वारा की गई थी? इसका सही आंसर है चापेकर बंदुओं के द्वारा प्लेग कमिशनर की हत्या कर दी गई थी? इसके द्वारा की गई थी? चापेकर बंदुओं के द्वारा Next Question तिलक ने देज में नई जाकरती किस माधियम से पैदा की थी? इसका सही जवाब है शिवाजी व गणबती उत्सवों के द्वारा बाल गंगादर दिलग ने देश में नई जाकरती पैदा की थी नेक्स्ट कुश्चन मराठा दर्पण व केसरी क्या है? इसका सही जवाब है वाल गंगादर दिलग द्वारा जो चापे गए अखवार थे उनका नाम उन्होंने मराठा दर्पण और केसरी रखा था तो इन दोनों अखवारों के नाम जो है इन्हें आप याद रखी है क्योंकि एक्जाम में ये पूछ लिये जाते हैं आपका कोई भी एक्जाम है जो भी टैट का एक्जाम है वहाँ पर ये बहुत ज्यादा बेनिफेशल है ये हर एक क्वेशन क्योंकि ये हर क्वेशन जो है वह है आर्भी एस्ट की बुक से निकाल कर बनाए गए है वाल गंगादर्तिलक ने जेल से चुटने के बाद किस आंदोलन का संचालन किया था इसका सही जवाब होगा होगा होम रूल आंदोलन किसका किया था होम रूल आंदोलन लखनो समझोता कब संपन हुआ था लखनो समझोता जो है, वह 1916 में संपन हुआ था इसका सही आंसर है 1905 में बंगाल का विभाजन कर दिया गया था जिसे बंग भंग आंदोलन भी कहा जाता है जिसका सही आंसर होगा यहाँ पर लाल से ताथ पर है लाला लास पत्राय और बाल से बाल गंगातर तिलक और पाल से विपिन चंद्र पाल कौन सा गरम दल का नेता बंगाल की देन है? जिसका सही जवाब होगा बंगाल के विपिन चंदरपाल जो है वह गरम दल के नेता थे स्वाराज्य मीरा जन्म सित्धादिकार है यह है कतन किसके है? यह बहुत फेमस लाइन है और इसका जवाब आपको पता होना चाहिए कि स्वराज मेरा जन्व से तदिकार जो है वहाँ बाल गंगादरति लग के गथन है सरकार द्वारा बंगाल विभाजन को निरस्त करने की कोशना कब की गई थी? सकराइट अंसर है सरकार द्वारा बंगाल विभाजन को निरस्त करने की गुशना की गई थी? प्रतम महायुद कब शुरू हुआ? प्रतम महायुद जिसे विश्वयुद कहा जाता है वहाँ कब शुरू हुआ था? तो इसका राइट अंसर होगा इसी विवेक्टी को लंबे समय तक कारावास दिया जा सकता था तो इसका राइट अंसर है रॉलेक्ट अक्ट जो उननिस सो उननिस में आया था इस अक्ट के तहत सरकार का जो भी विरोध करता था उस वेक्टी को बहुत लंबर टाइम के लिए जेल में टाल दिया जाता था. Next question. जलियावाला बाग अमरिज सर में जो हुआ था, जलियावाला बाग जो है, जो अमरिज सर में है, उसमें किस एक्ट की विरोध में सभा का आयोजन किया गया था? इसका राइट अंसर है, रोलेक्ट एक्ट 1919, जो रोलेक्ट एक्ट आया था, उसका सामना करने के लिए, या उसने जो नीती अपनाई थी, कि किसी को भी जेल में डाल दिया जाएगा, तो इसके तहत, इस विरोध में सभा का आयोजन किया गया था, जो कि जल्यावाला भाग, जो आपने सरमगेह, कीया गया था जल्यावाला भाग घत्याकट कब हुआ यह गोली चलाने का आदेश किस ने दिया यह बहुत ज़्यादा इंपोरेंट कुश्यों है, इसे आप नोट कर ले असायोग आंदोलन के निता कौन थे? तो असायोग आंदोलन के निता जो है वह है महात्मा गांदी थे जिन्हों ने असायोग आंदोलन 1920 में प्रारम किया था. यह क्यों किया था महात्मा गांदी ने? क्योंकि जब रॉलेक्ट एक्ट के तहत जलिया वाला बाग में बहुत सा Simon Commission कब पहुचा था? Simon Commission जो है, वह है 3 फरवरी 1928 को भारत पहुचा था. Next question. Simon Commission की सदसे संख्या कितनी थी? Simon Commission की सदसे संख्या कितनी थी? इसका right answer होगा, Simon Commission की सदसे संख्या थी 6. लेकिन इसमें एक भी भारतिय नहीं था, इस वज़े से भारतिय लोग जो थे, साइमन कमीशन के भारत आने के लिए बहुत जादा परेशान थे और इनका साथ भी नहीं देना चाते थे. क्योंकि इसमें सभी अंग्रेजों को इसका सदस्या बनाया गया था. इसमें एक भी भारतिय शामिल नहीं किया गया था. Next question. साइमन कमीशन के विरोध को दबाने के लिए पुलिस ने कौन सी दमन निती अपनाई थी? इसका सही जवाब है, दमन निती. कौन सी निती अपनाई थी? दमन निती. Next question. लाहूर में साइमन कमीशन के वहिसकार का नेतरत्व किस ने किया? लाहूर में साइमन कमीशन के वहिसकार का नेतरत्व किस ने किया? इसका सही आंसर होगा, लाला लाजपत्राए ने साइमन कमीशन के वहिसकार का जो नेतरत्व किया था. कहां किया था? लाला लाजपत्राय पर लाठियां किसा ने बरसाई थी? सांडर्स अंगरेज अधिकारी जो सांडर्स था उसने लाला लाजपत्राय पर लाठियां बरसाई थी नेक्स अधे ठीसों जलिया वाला बाग में भारतियों के ओपर गोली चलाने का आदेश दिया था, तो उन जनरल डायर की हत्या जो है वह किसने की थी? इसका सही जवाब होगा. उत्म सींग ने लंडन में जाकर जनरल डायर की हत्या की थी इसका राइट अंसर है चोरा चोरी कांड चुह वह है 1922 में गोरपपुर जिले में हुआ था तो इसमें क्या हुआ था कि तुछ भार्कियों ने पुलिस चौकी में जाके चोडी से आग्रगा दी थी और वहां सारा धन लूट लिया था और इस वज़े से ही गांधी जी ने अपना असायोग आंदोलन बापिस लिया था क्योंकि इसमें बहुत सारे अंग्रेज बारे गए थे और गांधी जी का कहना था कि कोई भी कार्य या फिर आंदोलन किया जाता है तो उसके लिए हिंसा जो है वह सही नहीं है इसलिए उन्हो बहुत सारे जल गए थे इसी वज़े से गांधी जी ने असायोग आंदोलन बापस लिया था नेक्स्ट कुश्यन बहुत से गए थी जो 23 डेट है यह बहुत ज़दा इंपोटेंट है क्योंकि इस 23 डेट को बहुत सारे लोगों को कई शहीद भी हुए थे या फिर फांसी भी दी गई थी जैसे 23 मार्च 1931 को बगस्टीम सुगदिव और राजगुरु को पासी दी गई थी ऐसे ही 23 मार्च को एक और क्रंतिकारी आएंगे तो उनका जन भी हुआ था 23 मार्च को और इसके अलावा 23 मार्च जो है उस वक्त तेईस को सुभास चंदर बोस जो है उनका भी जनम माना जाता है तो जो 23 डेट है उसे आप याद रखें क्योंकि यह बहुत जादा इंपोट तो देखिए भगस चिंग सुखदेवा राजगुरु को फांसी की सजा 23 मार्च को दी गई थी और चंदर सिखर आजाद जो हैं वहस 23 फरवरी को शहीर हो जो गए थे Next question 1930 में जो आंदोलन हुआ था उसका क्या नाम था तो 1930 में गांदी जी के द्वारा सविने अविज्या आंदोलन चलाया गया था Next question एस वीडियो का list Question होगा क्योंकि इसमें सबसे पहले भारतियों ने जो अंग्रेज, वनको भारत चोड़ने के लिएक मजबूर किया था और अपनी स्वाधिन्ता को दर्शाया था जैसे राषय Dir. जिसे राश्ट्रिय स्वाथिन्ता Spirit कहा जाता है तो देखिये यहांपर तीन है कि भारतिय चोड़ों अंद्ध Division किसे किया जाता है अगष्थारांथ राश्ट्रज़ों अंद्धिन्ति पुकारते हैं और प्षोड़ों इसे राश्ट्र तो इन दोनों डेटों को आप याद रखेंगे प्रथम विश्व युद उन्ने सो चौदा में और दुत्ति विश्व युदु जो है वह है उन्ने सो ब्यालिस में हुआ था नेक्स्ट कुश्चन सभ्सकेस में प्रफु में खर्थनीist शो तंत्रता संग्राम के युवाester का क्या नाम था कि इसका सही आँसर है हेमो कलाडी ही मगाणि जो थे वहह जोओं के थे सिंद के थे वहायँ है भार्थियं शोतंतरता संघ्राम के सबसे युवाश्य युवादु CT कि हैं विए इस देट आ गई है मैं पिसले वीडियो में आपको बताया था कि दो तीन नाम आएंगे जहां पर तेइस डेट जो है बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्या थी एक तो यह है कि हमो कालाडी का जन्म जो है वह है तीज मार्च को हुआ था और सेकेंड क्या थी सेकेंड थी कि भगस सिंग सुकदेव और राजगुरु को जो फांसी के सजा हुई थी वह है 23 को हुई थी 23 मार्च 1931 को हुई थी और एक डेट और आएगी सुभाज चंदर बोस का जन्म कब हुआ था 23 जन्वरी को तो इन डेट को आप याद रखेंगे कौन सा यूवा शहीद महात्मा गंदी से प्रभावित होकर प्रभात फेरियों में जाना शुरू किया था कौन सा जो यूवा शहीद थे जिन्होंने गंदी जी से प्रभावित होकर प्रभात फेरियों में जाना स्टार्ट कर दिया था तो इसका राइट अंसर होगा वो हे तो जो विनायक दामुदर सावरकर हैं, इनका नाम बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, आप याद रखेंगे, तो कि इसमें से कुश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसका राइट अंसर है, इनके पिता का नाम दामुदर पंत सावरकर और माता का नाम क्या थ महाराश्ट की नासिव जुले के भगुर गाउं में 28 में 1828 को हुआ था नेक्स्ट कूशियन विनायक धामुदर सावर्कर अपना गुरू किसे मानते थे तो वह अपना गुरू जो है वह बाल घंगादर तिलक को मानते थे किसे मानते थे जो गरम दलके नेता बाल घंगादर कर दिया था तो इसका right answer है विनायक दामुदर सावर का जिनकी प्रसिद पुस्तक जो है वै कौन सी है 1857 का 1718 समर जिसे अंग्रेजों ने प्रतिवंदित कर दिया था नेक्स्ट क्वेशन लंडन में विनायक दामुदर सावर करने अपनी गतिविदियों का केंदर किसे बनाया था उसी अपनी गतिविदियों का केंदर बनाया था विनायक दामुदर सावरकर को ब्रिटिस जेल में रखने के बाद किस जलियान से बंबई भेजा गया था विनायक दामुदर सावरकर को जब अंग्रेजों ने पकड़ लिया था और उन्हें जेल में रख दिया था उसके बाद उन्हें जलियान से बंबई भी जा गया था तो उस जलियान का क्या नाम था? उस जलियान का नाम था मारिया जलियान इसे आप याद रखें मारिया जलियान यह कुश्यन जो है वह है आपका पूछा भी जा चुका है और आगे भी पूछा जा सकता है पानी की सजा काटी थी और अभी-अभी मैंने आपसे कुछा था कि उन्हें किस जल्यान से ले जाया गया था तो चब ये बताईए इसका आंसर तो उन्हें जिस जल्यान से ले जाया गया था उसका नाम था मारिया जल्यान ビ MAYOR नायक दा मुद्र साहरकर कि मरतियूं कब हुई थी मियाक-दामुदर शाहरकर कि मुद्रिक छबिस परवरी 1966 ठोई थी नेक्ट क्योश्यन सुभास चंद्र जन्वरय ऑठान के अद्यक्ष चुने गई बहुत ज्वहाज चंद्र बोश का सबने लगा लीजी क्योंकि एक्जाम में आने की संभाव पूरी पूरी होती है सुभास चंदर बोस को दो बार कॉंबरीष के अध्यक्षाष चुना गया था नेक्स पीशंट आजाद हिंद फोज की कमान सुभास चंदर बोस ने कब समाली थी जो है वहाद है सुभास चंदर बोस ने कब समाली थी तो इसका राइड अंचर होगा 1934-1943 में की मृत्यों कब हुई थी थी कब हुई थी कर दो संदर बॉज की म्रत्यों कंब हुई थी यह याद रखमाई तो कोई है लिकिन जो सन है उसे आप माइंड में रखें नेक्स कुशन है अंग्रेजों ने देश का विभाजन कप किया था है इसका सही जवाब है 14 क्लाइटными 1997 को अंग्रीजियों ने देश का विभाजन कर दिया था भारत और पाकिस्तान दो भागों में बड़ गया था और अगर्च विजोलिया की किसानों को कितने किस्म के कर देने पड़ते थे तो आपका आंसर होगा चौरासी प्रकार के जो कर देने पड़ते थे किसानों न किया था और उनके नेतरतों में सभी किसानों न किया था किसके नित्रत्व में किसानों ने बीगार करने से मना कर दिया था तथा कर भी नहीं दिये थे तो इसके राइड अंसर होगा उनने सो सोला में विजय सिंग पतिक वह मारिक के लाल वर्मा इनके नित्रत्व में किसानों ने बीगार देने से मना कर दिया था और टैक्स भी नहीं दिये थे तो विजोलिया जो अंदोलन था उसका विरोध सबसे पहले सीतारम दास ने किया थ कर दिया था नेक्स और ओंध minced लाल सिटि का जन्म कब हुआ था अर्जूं लाल सिटिए का जन्म जो Window कि अंसर है ऑड जैपुर में होझाए जैपूर के प्रधान मंत्री का पद्र स्तावित किया गया तो उन्होंने क्या कहा था अर्जून लाल सेठी को जब जैपुर के प्रधान मंतरी का पदप्रस्तावित किया गया तो उन्होंने क्या कहा कि यदि अर्जून लाल नौकरी करेगा तो अंग्रेजों को कॉन बहार किस न करवाया राजिस्थान में क्रांतीकारी संस्था का निर्マांद किस ने कर वा यह recommend राजिस्थान में क्रांती कर जरत कर निर्मांद जो है गो अर्जुन लाल सेथी ने केस्री सिंग बराहत और और को पल ने शी caffeine के श्योग जैसे किसानों ने बेगार देने से बना कर दिया था उसके बाद जो नाम आता है वह है अर्जुन लाल सेठी का नाम आता है इनके साथ केशेरी सिंग बराट और कोपाल सिंग का सहयोग इनके वज़े से राजिस्थान में जो क्रांगतिकारी संस्ता का निर्मार हुआ इसका सही जवाब होगा अर्जुन लाल सेठी को वैलूर जेल में बीजा गया था तो आप जो यह जेल है इन्हें याद रखें अभी मैंने आप से पूचा था कि विनायक दामोदर सावर कर जो 11 दिन तक काले पानी की सजा काटी थी जिनोंने तो उन्हें किस जेल में रखा ग कले थे और अर्जुन लाल सेठी वैलूँ जेल में नैक्स्ट कुशन लाल सेठी का दिहां अर्जुन लाल सेठी का दीहांत कब हथा तो अजमीर में 22 सितंबर 1931 को वह था नेक्स्ट कुशन यह जो questions हैं यह आपका बिल्कुल दिमाग खोल देंगे क्योंकि यदि आप इन questions को करते लेते हैं और यह माल लेजिए यदि आप एक chapter में से अगर 80 questions भी करते हैं तो आपके mind में वो 60 questions आपके दिमाग में रहेंगे और आपको देखिए exam यह सिर्फ समझ पर आधा रहेता आप इन्हें समझ और फिर इन्हें वीडियो बार बार देखिए यह आपको अच्छे से याद हो जाएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा और यद इसमें से examiner जो है वह exam के लिए questions निकालता है तो वहां से आपको selection होगा आपको selection क्यों नहीं होता है उसकी वज़े यह है कि आप जो है वह इदर उदर भागते हैं आप तरीके से एक एक chapters के questions को कीजिए कि अब यदि आप chapters को पढ़ लेते हैं तो बहुत अचीव आते हैं औ नेक्ट कुशन चेतावनी राचुंगटिया के रचियता कौन थे यह कुशन जो है वह बहुत बार पूछा गया है कि चेतावनी राचुंगटिया जो है उसके रचियता कौन थे तो इसका आंसर है किस्री सिंग बाराट जो है वह चेतावनी राचुंगटिया के रचियता और क्यों बेजे थे? क्यांकि दिल्ली में जो एक सभा का आयोजन किया जा रहा था वह अंग्रेजों के दावरा किया जा रहा था तो वहां पर अलग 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 जगे है कि जो राजा थे अनको इन्वाइट किया गया था जिसमें मेवाठ के महाराना unterstüt sind दिल्ली तो इस बीच ही केशिइ सिंग बारट ने उन्हों कब हुआ था प्रताब सिंह भाराट का जन्म जहाव 2ू8 boys 29 London 29 1 2911 आय स्टे, प्रताब सिंह को किस जेल में रखा गया था तो प्रताब सिंह को बलेली की जेल में रखा जो प्रताप सिंह उन्हें बरेली की जेल में रखा गया था और अरजुनलाल सिथी जो थे वह उन्हें उन्हें रखा गया था आप इसे को रिलेट करके याद किया किजिए जिससे आपको ये लर्न हो जाएंगे कि किसे कौन सी जेल में रखा गया था तो आप समझ में आजाएगा क्योंकि ये कुशिन जो हम बहुत सारे होते हैं तो आप ऐसे बार बर पीचे का जो कुश्चन है उसे आगे वाले कौन सा स्टेशन था जहां स्टेशन मास्टर ने प्रताप सींग को पकड़ वाया था तो इसका सही जबाब होगा आशाणाडा स्टेशन कौन सा था आशानाड़ा स्टेशन Ng इसके जवाब में प्रताप सिंग तो इसके जवाब मेरी मां ही मेरे बिना दुकी है लेकिन जिस मा की मैं बात करता हूं उसके तो बहुत यानि धठती माह, भारत माह, वह तो दिन रात इतने सारे सपूतों के लिए आसुब आती है, तो वह सबसे बड़ी माह, मैं उनके लिए काम करता रहूंगा. Next question, जो रावर शिंह भारत कौन थे? तो यह है कि इसी सिंह भारत के छोटे भाई थे. जो रावर सिंग भारत ने किस बाइसराय पर बंप फेका था तो इसका सही जवाब होगा 1912 में बाइसराय लॉड होडिंग्स पर जो दिल्ली में सबाकायोजन हो रहा था उस समय लॉड होडिंग्स पर जो रावर सिंग भारत ने क्या फेका था बंप फेका था कौन सा क्रामतिकारी जो आज इवन अंग्रेजों की पकड़ में नहीं आए तो वो थे जो रावर सिंग बारहट जो थे उन्हें अंग्रेज कभी नहीं पकड़ पाए थे नेक्स्ट कुश्यन राव गोपाल सिंग खरवा किस समाज से प्रभावित थे तो इसका सही आंसर होगा आरे समाज नेक्स्ट कुश्यन राव गोपाल सिंग खरवा को किस जेल में भीजा गया था तो इसका सही आंसर होगा दिल्ली के तिहार जेल में राव गोपाल सिंग तो जो चितामनी राचंगटिया जो किस ने लिखा था तो वह है किस ने लिखा था किसरी सिंग बाहराःट में उन्होंने 308 जो लिखे थे उसमें महाराना फत्य सिंग को दिल्ली जाने के लिए रोका था किसरी सिंग बाहरत को किस जेल में भेजा गया था तो इसका सही जवाब होगा किसरी सिंग बाहरत को हजारी बाग सेंट्रल जेल में भेजा गया था किस में भेजा गया था हजारी बाग सेंट्रल जेल में भेजा गया था स्टार्ट करेंगे चेप्टर नमबर 23 आजादी के बाद का भारत कुश्यन नमबर 1 है आजादी से पूर भारत में कितनी रियासते थी आजादी से पहले भारत में कितनी रियासते थी तो इसका सही आंसर होगा, भारती सम्विधान सभा का घठन जो है वह है 1946 में किया गया था, next question, भारती सम्विधान सभा का धाचा कैसा रखा गया, भारती सम्विधान सभा का धाचा कैसा रखा गया, इसका अर्था यह पूछ रहा है कि गड़ तंत्रात्मक था या लोग तंत जिसमें से 292 ब्रिटिश शाषित प्रांतों से और 4 चीफ कमिशनर शाषित प्रांतों से और 93 जो थे वह देशी रियासतों से तो देखिए समिधान सभा में उस वक्त जो सदस्य संख्या जो है वह जिसमें से 392 आपको याद रखने है ब्रिटिश शाषित प्रांतों से तो इसे आप याद रखेंगे और समिधान सभा का जो चैप्टर है वह हम जब राजजितिक विज्ञान पढ़ेंगे पॉलिटी पढ़ेंगे तो वहां पर भी हम डिसकस करेंगे तो वहां आपको यह गया था समिधान सभा में कितनी जन संख्या पर एक प्रतनिदी का निर्वाचन किया गया था तो इसका सही जवाब होगा 10 लाग पर एक प्रतनिदी जो था वह चुना गया था 10 लाग पर एक प्रतनिदी चुना गया था इसो जुवाब होगा जिकानेर की महाराजह सार्दुन सीम्ह उन्हों ने अपने प्रतनीध्य संविधान में संवुदहान सभा कई अद्लाख्ष किसे बनाया गया इस वहेरी वरी इंपोर्टेंड कुश्यन है सम्विधान सभा के जो प्रतम अध्यक्ष जो थे वह है डॉक्टर राजिंद प्रशाद को बनाया गया था सम्विधान सभा के जो अध्यक्ष जो थे वह सबसे पहले किसे बनाया गया था डॉक्टर राजिंद्र प्रशाद को यह इस्थाई अध्यक्ष थे इससे पहले जो डॉक्टर सचिदानन्द थे उन्हें इस्थाई सदिश्य के रूप में बिठाया गया था क्योंकि वह सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे उस वक्त लेकिन उसके बाद डॉक्टर राजिंद सभा को बनने में कितना ज्यादा टाइम लगा था उसके बाद एक एक चीज जो है सामने आई थी तो सम्विधान सभा के निर्मान में दो साल 11 महा और 18 दिन लगे इसे आप याद रखेंगे नेक्स्ट कुश्चन सम्विधान सभा में किस प्रांत के सदस्यों ने भाग नही लिया था तो इसका सही आंसर होगा हैदराबाद हैदराबाद ने सम्विधान सभा में सदस्यों के रूप में भाग नहीं लिया था नेक्स्ट कुश्चन है प्रतम बार सम्विधान सभा की बैठक जो है कब हुई थी सबसे पहली बार सम्विधान की बैठक कब हुई थी त पाकिस्तान जाने वाले सदस्यों ने स्वैम को हिंदुस्तान सम्मिधान सभा में कितने सदस्य बच गए थे पाकिस्तान चले गए थे तो आपको यह याद रखना है कि पहले तीन सो नवासी थे और उसके बाद जब पाकिस्तान अलग हो गया उसके बाद यह 299 सदस्य रहे गए थे और जो सम्मिधान सभा को से जब सदस्यों को अलग किया गया था तो वह डेट थी तीन जूर 1947 नेक्स्ट कुश्चन सम्विधान सभा ने अपना काम कितनी समितियों में बाट लिया था सम्विधान सभा ने अपना कारे जो था वह कितनी समितियों में बाटा था तो इसका सही जवाब है सत्रा समिति कितनी समिति सत्रा समितियों में बाटा था समिधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्षा कौन थे जो ड्राफ कमेटी के अध्यक्षा कौन थे तो यह कुशन जो है वह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है इस पर स्टार्ट लगा लेंगे आप तो सम्विधान सभा को अंगीकरत कप किया गया था तो देखिए यह दोनों कुश्यन जो है वह अलग अलग है यह इन्हें आप एक नहीं करेंगे जब आपसे पूछा जाएगा कि सम्विधान को अंगीकरत कप किया था तो आपका आंसर होगा 26 नवंबर 1909 कब किया गया था 26 नवंबर 1909 लेकिन अपने सम्विधान को लागू जो है वह है 26 जनवरी 1950 को किया गया था जिसे गरतंत दिवस के रूप में हम बनाते हैं सम्विधान सभाव में राजिस्थान से आने वाले प्रमोग सधस्च कौन कौन से थी तो चुकि आप राजिस्थान लीवल पर एक्जाम देंगी तो आपको यह पता होना चाहिए कि हमारी सम्विधान सभा में जो राजिस्थान तो यह सदस्य जो थे वह है राजिस्तान से गए थे तो आप इनके नाम जो है वह है एक बार अपने इनने समझ ले और इनको नाम जो है याद कर लेए याद करेंगे क्योंकि आपसे पूछा दा सकता है चार अप्शन दे दिये जाएंगे कि जैनरा एंड व्यास बलवन सिंग महत रामचंद रुपातिया और लाला लाजपत्रा इनमें से कौन ऐसा था जो राजिस्तान में से सदस्य जो थे वह समिदान सवा में शामिल नहीं हुआ तो आप इस प्रकार से इनके कुश्चन जो है वह आएंगे तो आप टिक कर पाएंगे यदि आपको इनके नाम पता ह किसमें देसी रियासतों को भारत में विलाय करने के लिए प्रेडित किया गया था कि जो सर्दार बल्लवाई पटेल थे उनके अधिक्सता में देसी रियासतों को भारत में मिला लिया था कहां के नवाब ने राजस्तान के कुछ राजाओं को अपनी और मिलाकर पाकिस्तान में मिलने की योजना बनाई थी तो वो कहां के नवाब थे जिन्होंने कहा था कि पाकिस्तान में मिल जाएंगे तो वो है राइट अंसर है भुपाल के नवाब जो थे उन्होंने यह योजना बनाई थी जो राजा है वह पाकिस्तान में मिल जाएंगे तो ऐसी योजना जो है उन्होंने जिन्ना के प्रोचाहन पर बनाई थी सम्विधान सभा के निर्माण के समय मेवाड रियासत के महाराजा कौन थे तो इसका सही जवाब होगा जो भुपाल सिंग थे महाराजा भुपाल सिंग थे वह मेवाड रियासत के महाराजा थे उस वक जिस समय सम्विधान सभा का निर्माण हुआ था भारत वा पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा को किस नाम से जाना जाता है भारत वा पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है इस नाम से जाना जाता है तो इसका राइट अंसर होगा की अख्षता में भारत और पाकिस्तान की सीमा का निधारण हुआ म करेदेशच क्यूं बहुत ज्यादा तेज लग रही हो तो प्लीज कमेंट करके बताईएगा तो मैं अपने अवाज को थोड़ा कम कर लोगी नेक्स्ट कुश्चन 1971 के युद में पाकिस्टान के लगवग कितने सैनिकों ने भारतिय सैना के सामने आतम समर्पर कर दिया था वैसे पाकिस्तान जो है वह हमेशा से आतम समर्पर ही करता आया है क्योंकि उसके बसकी तो वैसे भी कुछ नहीं है तो 1971 में जो युद्वा था उस समय 90,000 जो पाकिस् Qishan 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 Q हो गटन stole ग्राइचे घ्राइचे युजनायोग के अस्थान पर नितियायो का गठन में किया है नितियायोग का पदियन् अधाख्यव होता है तो 2015 से पहले संड़quently के rais Haber और अब यह पुछते हैं निति आयो का पधियर अध्यक्ष कौन है, तो एक यह अंसर होता है कि योजनायो के जो अध्यक्ष या निति आयो के जो अध्यक्ष है वह हमेसे प्रदान मतरी होते हैं, और भरतमान में जो नरेंद्र मोधी जी हैं, नेक्स्ट कूश्यं। निटी आयो के प्रतम उपाध्यक्ष का संबंद राजिस्तान के किस जिले से हैं निटी आयो के जो प्रतम उपाध्यक्ष थे उनका संबंद राजिस्तान के किस जिले से था तो इसका राइट अंसर है अर्विंद पंगड़िया अर्विंद पंगड़िया जो भील वाड़ा लेसे थे वह है नीती आयों के प्रतम उपाध्यक्ष चुने गई थे कहा से राजिस्तान से रियासती सचवाले की सथाफना कप की गई थी तो इसका राइट अंसर होगा रियासती सचवाले कि सथाफना पांच जुलाई 1947 को की गई थी कप जुलाई 1927 को सचिव बनाया गया था किने बनाया गया था नेक्स कुस्टेश हो गाए तो कितनी लिची अधा यूज डाशान बले नीशाद करना नीशाना तिसका राइट आंसर होगा कि आजादी से पहले भारत में 562 रियासते थी और 1947 के बाद जब रिटी सर्वोज का समाप्त हो गई थी तो 19 रियासते और 3 ठिकाने थे तिन ठिकाने कौन से थे नीमराणा कुसलगड और लावा कितने थे तीन ठिकाने तो इनको आपने तो एक ट्रिक से भी याद रख सकते हैं जैसे ये नीमराणा कुसलगड और लावा यानि नकल नेक्स्ट कुशन राजिस्तान के एकिरण के समय केंदर सासित प्रदेश कौन कौन से थे राजिस्तान का जब एकिरण हुआ था तो उस समय केंदर सासित प्रदेश जो थे वो कौन कौन से थे मीरवडा को एक नवंबर 1956 में जब राजिस्थान का एकिकरण गhmrieben गुए था उस चरण में शामिल किया गया था तो अजमेर मीरवडा जो केंध्र शासित प्रदेश थे उन हैं aज नवंबर 1956 को राजिस्थान के एकरण के जो चरण में शामिल किया गया था वह फैजल अली सम्विती के द्वारा किया गया था इसे आप याद रखेंगे और आप यहां इस्टार भी लगा लें कि फैजल अली सम्विती जो थी उसकी सिफारिष पर ही अजमेर मेरवड़ा के इंदर शासित प्रदेसों को एक नॉमबर नियसे चपन में राजिस्थान के चर खुआ है राजिस्थान का एक गिरण कितनी चरून में पूरा हुआ था तो इसका सही जवाब है सबसे पहले मतर्षचे संग बना अलवर भरतपुर करॉली और धौलपुर शामिल थे और यह 18 मार्ट 1948 को बना था यह वेरी वेरी इंपोर्टेंट कुश्चन है और आपसे यह साथ जो चरणों में एकिकरन गुआ था राधिस्थान का तो आपसको हर एक चरण के बारे पता होना चाहिए कि सच्छी प्रधान मंतरी कौन बढ़ाया गया था और यह कब बना था और इसके अलावा इसमें कौन से रियासति सामिल थी तो फर्स्ट पहास जो मतर से संग बना था वो है 18 मार्च तो उस समय के सभी जो नाम है आपको कि राजब्रमुक मतस्यसंग के कौन थे उद्गाटन करता कौन थे प्रधान मत्री कौन थे वह एक ही जगह पर आपको याद हो जाए तो आपको याद रखना है कि मतस्यसंग जो है अठारा मार्च उनिर्श अटालीस को बना था अलवर भ भारां कुमावत थे और आपको ये लर्ण करने ही पड़ेंगे क्योंकि इन में से कुस्षिन जो है वह है लास्ट यर भी पूछा गया था और हर सारीस में से कुछन पूछा ही जाता है नेक्स्ट पूर्वी राजिस्थान जो दूसरा चरण था वह है पूर्वी इसके अलावार प्रद्हान मंतरी तो इसे एक बार समया को रिवाइस करवा देती हूं राजिस्थान संग जो है वह है 25 मार्च 1947 को बनाया गया था बासवड़ा चाला वार दूंगर कोड़किस्ञंगर कोटा प्रतापगर और शाहपुरा वाट टॉंक ये सबी शामिल ते क जो था उसे पूर्वी राजिस्थान संकी राजधानी बनाया गया था और जो राज प्रमोक थे भीम सींग थे उध्वाटन करता एंड वी गॉट गिल थे इसके लावा प्रधान मंत्री गोकुल दास असावा थे नेक्स्ट वर्ट चलेंगे संहिक्त राजिस्थान कभ बना था वह इसमें कौनखों सी आर्या से सामिल की गई थी संहिक्त राजिस्थान के इसमें राज्पर मुख उध्वातन करता वा प्रधान मंत्री कौन थे तो आपको बताना है कि सज्ञेक्त राजिस्थान के समय जो राजवामुख थे उद्गाटन करता थे और प्रधान मंतरी वो कौन थे तो इसका सही जवाब होगा वोपाल जेंक को राजवामुख बनाया गया था पंडित जवाला नहर उद्गाटन करता थे और मारिक केलाल बर्मा इन्हें संयोक्त राजिस्थान का प्रधान मंत्री बनाया गया था तो यह सभी तीनों टिकिया जो है उन्नेशो अटालिस की थी नेक्स्ट वरहत राजिस्थान कब बना वह कौन सी रियासत ने इसमें श्रामिल की गई तो व्रहत राजिस्थान जो है वह है तीस मार्च उन्नेशां को बना था इसमें जैपूर जोदपूर जैसलमिर और विकान वैसे बुक्स में गलती है लेकिन फिर भी गलत प्रिंट हो गया होगा शायद तो वहां पर व्रहत राजिस्थान जो थीन बार दिया गया है जबकि सिक्वेंस से गलत है तो आप प्रीज उसमें करेक्शन कर लें और तो कि मैंने पुरानी जो भुक्स होती है उसमें से और से लिखला मंत्री कौन थे तो इस समय राजप्रमुघ Ohh Man Sin Düttiye Ballabai Patel को उध घ्र करता बनाया गया थो प्रधान मंत्री थे तो भलाल सास्ति इंसे आप tırमाने शास्त्री इंहां आप याद रखेंगे नैक्स्ट पुस्ट्टो exhale back कन बना था इसमें कौन- कौन-कोन कौनसा बशीआ बर्धराजिस्तान तो वह नें नेचे बना था उसके बाद संयुक्त ब्रहत राजीस्तान यह भी 69 इसमें क्या हुआ मतर्ष्य संग वह भ्रहत राजिस्तान इसमें क्ल्कराथा राजिस्तान उन्हें शामिल किया था anywhere यह है संकर राय डेव समिती के सिफारेश पर सहयोक्ति राजिस्थान जो है वह है बना था संकर राय देव समिती के द्वारा किया गया था यह थोड़े से टीपिकल है क्योंकि सभी की जो प्रधान मंत्री उद्धारन करता सभी चेंज हुए थे तो आप इन्हें याद रखेंगे क्योंकि यदि आप एक दो बार वीडियो को देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा लेकिन आपके लिए याद रखना बहुत जादा ज़रूरी है क्योंकि इसमें से 101% कुश्यन आता है राजिस्तान संग कब बनावा इसमें किसे शामिल किया गया था तो यह 26 जनवरी 1950 को इसे आप अच्छे से याद रख सकते हैं क्योंकि गर्तंत्र दिवस था तो 26 जनवरी 1950 को राजिस्तान शंग बना था और इसमें किसे इसमें संयुक्त ब्रहत राजिस्तान जो था उसमें शीरोही को सामिल किया गया था किसे सिर्फ शीरोही को सामिल किया गया था क्योंकि माउंट आबु अदेलवड़ा वाला जो शेत्र था अंग्रेजों के अधिनुगा करता था तो उन्होंने उस वक्त उसे शामिल नहीं क को पूरा होता है तो उसे ही वर्तमान राजिस्तान कहा गया इसमें क्या किया गया अजमेर मेरवाड़ा और देलवाड़ा को इसको भी शामिल कर लिया गया था और यह भी याद रखेंगे कि यह जो है बोकुल भाई भट्टा के योगदान से ने शामिल किया गया था राजिस्तान एक एक्रण का श्रे किसे जाता है? चाहिए कि 30 मार्च जो है वह राजिस्थान दिवस के रूप मंगा जाता है और ही प्रारम हुआ हम यह नवंबर 156 को कंप्लीट हुआ था। fusion 6 2 इकी करन चील राच प्रमुक पर भागा गया था थे तो इसãy आज भी हम देखते हैं नेक्स कечатण आ इसे प्रत्तम राज्यक पाल जो भाए हों है कॉछन बने ये बहुत ज्यादा इंपोट्स क्योंन है इस यह आपके चप्टर का लास्ट कुश्यन होगा और आज आपका 23 चप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा आज आदी के बाद का भारत तो यह चप्टर बहुत जादा इंपोटेंट था यह आपको सिविक्स में भी मिलेगा इसलिए आप इसको यहां पर ही आद करने जिसे आगे स्टार्ट करेंगे कुश्यन नमबर भन है चंद बर्दाई का जन्व कहा हुआ था तो इसके राइट अंसल होगा चंद बर्दाई का जन्व लाहूर में 1148 इसमी में हुआ था चंद बर्दाई जो बहुत ज़्यादा पेमस नाम है जिनकी रचना प्रत्मीराज रासु है त नेक्ट कुशिन CT, चंदर वरदाई कि पिता का क्या नाम था ? इसका सही जवाब है राओ बेर्ड छो है, राओ बेर्ड जो है वह चंदर वरदाई कि पिता का नाम था नेक्ट कुशिन CT, 002 एक प्रशिद रचना का नाम Всё, वह ज़्यादा इंपोर्टेंट है इसका आपसुस्टार लगा लें कि चंदवर्धाई की प्रशीद रचना का नाम शोय है प्रतवीराज-्रासू था इन प्रतवीराज-्रासू नेक्ट कुष्टन तो ब्रहसुट नामकुप्ता नामक सितarta नामक गरंत की रचना जो है ब्रहम-गुप्तने की थी किस ने की थी? ब्रह्म गुप्त ने की थी? Next question. ब्रह्म गुप्त का जन्म जो है कहा हुआ था? ब्रह्म गुप्त का जन्म जो है भीन माल जो जालोर में पड़ता है वहाँ पॉर्ण चानवे इस्वी में हुआ था. Next question. ब्रह्म गुप्त ने की थी? Next question. ब्रह्म गुप्त के दो रचनाओं के नाम याद रखने हैं एक तो ब्रह्म इस फुट और ब्रह्म गुप्त ने की थी? ब्रह्म गुप्त ने ग्रंतों का किस-किस भासा में अनवाद किया था? तो इसका राइट अंजर है अल्भी और पार्सी भासा को उन्होंने अनवाद किया था. Next question. ब्रह्म गुप्त का विश्यस योगदान किस शेत्र में रहा? ब्रह्म गुप्त का विश्यस योगदान किस शेत्र में रहा? तो उनका विश्यस योगदान विश्यामिती शेत्र में रहा? इसमें रहा? श्यामिती शेत्र में. Next question. ब्रह्म गुप्त का विश्यस योगदान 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 का विश्यस इनके नाम से ही आपको लर्ण हो जाएगी कि महर्ची शुष्रत द्वारा शुष्रत सहिता जो वह है उस गरंत को रचा गया था Next question श्री निवास रामानुच का जन्द कब हुआ था? श्री निवास रामानुच का जन्द कब हुआ था? जिसका राइट अंसर है श्री निवास रामानुच का जन्द कमिल लाडू की ईरोड नगर में 22 दिसम्बर 1887 इसली में हुआ था Next question पैत्रिकिस्णान नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् महां कभी माग कहां के थे? इसका राइट अंसर है, महां कभी माग जो हवा है, भीन माल, जो जालों में पढ़ता है, वहां किसी माल नगर के थे? Next question. शिशुपाल वधम नामगरंद की रचना किस ने की थी? Very very most important question, शिशुपाल वधम नामगरंद की रचना किस ने की थी? तो शिशुपाल वधम नामगरंद की रचना महां कभी माग ने की थी. कुम्बलगड दुर्ग का शिल्पी कौन था? कुम्बलगड दुर्ग का शिल्पी कौन था? कुम्बलगड जो किस ने बन वाया था? महाराना कुम्बा ने बन वाया था तो कुम्बलकड दुर्बका जो शिल्पी है वह है मंदन था कौन था? मंदन Next question मंदन गुजरात के किस कुल से संबन देत था? मंदन गुजरात के किस कुल से संबन देत था? मंदन के पिता का क्या नाम था? जिसके राइड आंसर होगा, मंदन के पिता का नाम शेतराक था, जिने केता भी पहा जाता था मंदन के द्वारा कौन कौनसी ग्रंथ लिखे गए थे? जिसके राइट आंसर है, मंदन के द्वारा देवतामूर्ती प्रकरण, प्रशाद मंदनम, वास्तुराज बल्लवं और वास्तुशार यह लिखे गए थे, इसके अलावा कई बुक्स में वास्तुमंजुरी जो है वह वास्तुमंजुरी जो है उनके भाई ने लिखा लिखे गए थे, वह देवतामूर्ती प्रकरण, वास्तुराज बल्लवं और वास्तुशार यह लिखे गए थे. इसके अलावा आपको विशेज याद रखना है कि मंदन के भाई द्वारा वास्तुमंजुरी लिखा गया थ तब वहाँ पर आपको वास्नमंजरी कर सकते हैं, लेकिन आपको यह याद भी रखना है कि मंदन की भाई दोरा ही है, ग्रंड दोरा था दोरा मंदन की दोरा नहीं लेकिन फिर भी बुक्स में वास्नमंजरी जो है उनके साथ भीया गया था next question महर्शी पाराशर का जन्म स्तल कहां है तो महर्शी पाराशर का जन्म स्तल कहां है तो महर्शी पाराशर का जन्म स्तल जो है वह है अजमीर में खुष्कर में है Next question, question number 23 है क्रशी पाराशर नाम ग्रंद की रचना किषने की थी क्रशी पारशर नाम ग्न्ण गुचन की थी? तो इसका right answer है महरणा प्रताप की ते उन्होंने ही क्रशी पारशर नाम ग्न्ण गुचन की थी next question करेंगे चक्र पाणी मिश्र किस चाशक के दरवारी थे? इसका सही जवाब होगा महाराना प्रताप के दर्वारी थे, उनका नाम चक्रपाणी मिश्र था नेक्स्ट कुश्चन ब्रहत सहिता किसकी द्वारा रचित ग्रंथ है? ब्रहत सहिता किसकी द्वारा रचित ग्रंथ है? ये कई बार ये कुश्चन जो है वह एक्जाम में पूछा गया है जो महाराना प्रताप के दरवारी थे तो उन्हों ने किस रोत का सहारा लिया था तो उन्हाने वराह महीर की जो ब्रहन सहिता है उसका सहारा लिया था महाराना प्रताप के और उन्होंने विशुवलब की रशना वराह महीर की ब्रह चाहिता है का सहारा लेकर पूरी की तो देखिए यह बहुत चाले इंपोर्टेंट कुश्यन है कि जो हिंदी भासा में था हिंदी का पहला महा कावे था वह किसे कहा जाता है तो प्रत्वी राज रासो प्रत्वी राज रासो जो है वह हिंदी का प्रथम महा कावे कहा जाता है और प्रत्वी राज रासो किसके द्वारा रचित है वह है चंद वर्दाई के द्वारा ही रचित है और चंद वर्दाई जो थे वह है प्रत्वी राचोहान के समय के थे भूमी गजलियान बत किसने किया था चक्रपानी विष्ट यह वही है जो महाराना प्रताप के दरवारी थे और इन्होंने विष्व अलभी रशना जो है वहा है वहा है वड़ाहा में एकी व्रह सहीता का सारा लेके किया था रण्धंबोर का शाषक हमीर देव के गुरू पॉन थे प्रतापि साषक हमीर देव थी उनके गुरू पॉन थे सारंधर सहीता का नाम क्या था तो सारंगधर के पिता का नाम जो है दामुदर था क्या था सारंगधर के पिता का नाम दामुदर Next question हमीर रासो की रचियता कौन थे? हमीर रासो की रचियता जो की वह सारंगधर थे यह आपको याद रखना है हमीर रासो की रचियता जो है वह सारंगधर थे सारंगः सहीता के रचेता कौन है? जसा कि नाम से ही सबस्ट है, सारंगः सहीता जो हब है, सारंगः ने ही रची थी चक्रपाणी मिश्र के चारों ग्रण्तों के नाम बताईए तो चक्रपाणी मिश्र जो थे, उनके चार ग्रंट थे, विश्व बल्लब, जिन्हें उन्होंने बड़ा मीर की प्रहत सहीता का सारा लेकर पूरा किया था, दूसरा है मुहुर्त माला, उसके बाद है व्यभारा दर्ष, राज्या भिशेक पद्धिति और ब्रक्षायु आपने कितने सॉल्फ किये या बताईए इससे आपको पता लगेगा कि आप कितने पानी में है तो प्लीज ये कुछ्शन आप अच्छे से रण करके और फिर वीडियो को देखिए, नेक्स्ट वीडियो जो है, नेक्स्ट ग्रास नाइन है वह स्टार्ट होई तो मिलेंगे के फस्ट चेप्टर के साथ, थैंक यू